Hello friends, welcome to Study IQ. Myself Ankit Tiwari और आज जो है हम number system का थर्ड टॉपिक स्टार्ट करेंगे। बेसिकली number system को मैंने तीन लेक्चर्स में डिवाइड किया था और आज जो है number system को हम रैप अप करेंगे। ठीक है, good afternoon to everyone. I hope आप टाइम पे ज्वाइन किए होंगे सेशन को और <clears throat> प्रीवियस दोनों सेशन आप लोगों ने देखा होगा। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं सीधा CSAT कोर्स का सेशन से। और ये मैं आपको शुरू के दो लेक्चर्स में मैंने बताया था आपको स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। अगर कोई फर्स्ट टाइम ज्वाइन किया है तो उसके लिए भाई 80 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं, दो घंटे का पेपर होता है, 200 मार्क्स का पेपर होगा, सिक्सटी सिक्स मार्क्स क्वालिफाइंग है, हर एक क्वेश्चन पे 2.5 मार्क्स मिलेंगे, 2.5 मार्क्स हर एक क्वेश्चन पे मिलेंगे। और <clears throat> नेगेटिव कितना होगा फिर 0.83, अगर मिलेंगे ज़्यादा तो गलत बनाने पे कटेंगे भी ज़्यादा। तो point eight three, point two five marks मिलता है सही होने पे और पॉइंट एट थ्री मार्क्स डिडक्ट हो जाता है गलत होने पे। ठीक है, गुड आफ्टरनून दीपक, सपना, फातिमा। सिलेबस भी मैं आपको बता चुका था। You know, जिन लोग फर्स्ट टाइम इस सेशन को देख रहे हैं कोई इशू नहीं, आप इस सेशन को देख सकते हैं क्योंकि टॉपिक जो है वो नया रहेगा number system के अंडर में। बट अगर पूरा number system कवर करना है तो जो शुरू के दो लेक्चर्स हैं उनको भी देखिए सीक्वेंस में। ठीक, और जो number system के तीन लेक्चर्स हैं जो मैंने रिकॉर्ड किए हैं studyiq पे, ये जो तीनों लेक्चर है ये अपने आप में पूरी तरह से कॉम्प्रिहेंसिव है। मतलब यहाँ पर अगर आप दो दो घंटा दे रहे हैं मुझे, तो वो दो घंटा देने के बाद आपको उस टॉपिक के लिए कोई और सोर्स रिफर करने की जरूरत नहीं है। वरना मेरे पढ़ाने का पर्पस क्या हुआ? अगर तुम दो घंटा यहाँ पढ़ रहे हो और उसके बाद भी जाके अगर तुम ढूंढ रहे हो कि भाई मैं कहाँ से समझूं, कैसे सॉल्व करूं, तो फिर वो वेस्ट है। तो वो सिचुएशन नहीं होगी। अगर आप यहाँ पे टू आवर्स थ्री आवर्स दे रहे हैं किसी भी टॉपिक को, तो वो टॉपिक कॉम्प्रिहेंसिव लेवल पे मैं फिनिश करा रहा हूँ। ठीक, तो इसलिए मैं भी चाहता हूँ कि आप उसे प्रैक्टिस करते रहें, रिवाइज करते रहें और कॉपी पेन लेके बैठो। जो मैं यहाँ पे लिखा रहा हूँ उसे नोट्स के फॉर्म में लिखिए, क्योंकि exam कल नहीं देना, exam देना है जून में या मई लास्ट में, तब तक के याद नहीं रहेगा, तब तक आपको रिवीजन करना पड़ेगा। तो रिवीजन करने के लिए क्या ज़रूरी होती है? एक रिवीजन कॉपी, नोट्स। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। तो ये था मेरा सिलेबस जो मैंने बताया था। देखो ये इंटरपर्सनल और डिसीजन मेकिंग, इस पे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं, मैं बोल चुका हूँ। ये पहला सेक्शन होता है CSAT का, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ये लॉजिकल रीजनिंग और जनरल मेंटल एबिलिटी, ये दोनों मिलके बनते हैं रीजनिंग टॉपिक। इसका भी हम डिस्कशन करेंगे बहुत जल्दी, रीजनिंग के भी टॉपिक्स में लेकर आऊंगा।
आपके सेशन में। और जो आखिरी का दो होता है बेसिक न्यूमरेसी और डेटा इंटरप्रिटेशन, ये दोनों क्लास टेंथ लेवल तक का, ये होता है मेरा क्वांट या क्वांटिटेटिव एबिलिटी, कुछ भी बोलो, क्वांट बोलो, मैथ्स बोलो, क्वांटिटेटिव एबिलिटी बोलो, यू कैन से एनीथिंग, मतलब वही है। तो ये वाले पोर्शन, इससे मैंने शुरुआत किया था इस टॉपिक से, क्वांट से, ठीक। तो आगे बढ़ता हूँ। और हाँ, ये मैंने क्वांट का सिलेबस बनाया था based on previous year questions, previous year questions हो गए, CSAT के हो गए, दूसरे एग्जाम्स के हो गए, कि भाई क्वांट के अंदर में वो क्या क्या पूछते हैं आपसे। तो उससे जो है मैंने एक इंडिकेटिव सा सिलेबस बनाया है कि ये सारे टॉपिक्स हमें पढ़ने चाहिए। और इन्हीं सारे टॉपिक्स में जो सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं वो है number system, और सबसे बड़ा भी है। Number system से मैंने स्टार्ट किया आप लोगों का सेशन, सबसे बड़ा होता है, आप खुद देख रहे हो कि ऑलमोस्ट दो लेक्चर मैंने ले लिए, अभी भी कुछ टॉपिक्स बच गए हैं जो आज रैप अप हो जाएंगे number system के। पर ठीक है, टाइम कितना भी लगे, एम यही होना चाहिए कि अगर एक बार पढ़ रहे हैं तो पूरा कंप्लीट होना चाहिए और क्वेश्चन बनने चाहिए, ठीक। क्योंकि मेरा एम ये है कि आपको सिर्फ फॉर्मूला बता के आगे नहीं बढ़ना। तुम लोग प्रीवियस दो सेशन में देखे होगे कि फॉर्मूला के साथ साथ मैं इतने सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करा दे रहा हूँ कि वो फॉर्मूला आपके सबकॉन्शियस माइंड में चले जा रहा है। एप्लीकेशन में गलती नहीं करोगे तुम लोग, ठीक है, क्योंकि प्रॉब्लम आती है एप्लीकेशन में। टीचर जब तक सॉल्व करता है तब तक तो बहुत आसान लगता है, खुद से बनाने बैठते हैं तो फिर फंस जाते हैं, एक लाइन के बाद, दो लाइन के बाद, तीन लाइन के बाद आंसर नहीं आता। तो इन्हीं कारणों से जो है मैक्सिमम क्वेश्चंस मैं क्लास में ही सॉल्व करवा रहा हूँ, ताकि आपको एक आइडिया लगे कि ठीक है इस फॉर्मूले को इस तरीके से अप्रोच करना है, ठीक। विदुषी ने कहा है कि एक प्लेलिस्ट बना लीजिए अपने वीडियो का, बिल्कुल मेरे वीडियो का एक प्लेलिस्ट में बोल दूंगा तो आपको मिल जाएगा इस पर, ठीक। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। Number system पे हम बात कर रहे थे, number system पे ही आज बात करेंगे। Number system थर्ड क्लास है, third and final class this is number system की। हाँ, टॉपिक्स टू बी कवर्ड, ये मैंने एक आपके लिए बनाया था कि number system में क्या क्या हमें बेसिकली पढ़ना चाहिए। तो number system में हमने पढ़ा था पहले तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ नंबर, यार कम से कम कुछ नहीं तो पंद्रह बीस टाइप्स तो बताया होगा तुम्हें। Triangular number, composite number, prime number, real number, imaginary number, whole number, natural number, वो ट्रायंगुलर था और भी कुछ कुछ नंबर्स पढ़े थे हम लोग लास्ट क्लास में। तो वो हो गया आपका different types of number. HCF पढ़े थे, एलसीएम पढ़े थे, ठीक है, इनका एप्लीकेशन था कि जब घड़ी में अलग अलग टाइम पे रिंग कर रहा है घड़ी, बेल, अलार्म बेल, तो एक साथ कब रिंग करेगा, या अगर सर्कुलर पाथ में कोई आदमी अलग अलग स्पीड से दौड़ रहा है तो एक साथ स्टार्टिंग पॉइंट पे कब आएंगे। Application of LCM, application of HCF, number of factors, sum of the factor, कि बड़ा सा नंबर दे देगा वन टू ज़ीरो, वन टू ज़ीरो के नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने होंगे, ठीक है। तो ये वाले टॉपिक पढ़े थे, नंबर ऑफ जीरोस पढ़े थे, इंटरेस्टिंग टॉपिक है, सवाल आते हैं इससे। Problem based on remainder, remainder theorem भी हम पढ़े थे, ये तो लास्ट क्लास में ही पढ़े थे, रिमाइंडर थ्योरम, ठीक। डेसिमल number system जो है मैं स्टार्ट किया था, एक क्वेश्चन बनाया था अगर आपको याद है तो, वो आई की वैल्यू फाइंड करनी थी जो, तो वो वाले क्वेश्चन से ही मैं बेसिकली डेसिमल number system से ही मैं स्टार्ट करूंगा आज। डेसिमल number system पढ़ेंगे, problem based on unit digit और लास्ट डिजिट, ये जो पूछता है एक बड़ा सा एक्सप्रेशन रहेगा और पूछेगा कि भैया लास्ट डिजिट क्या है इसका या यूनिट डिजिट क्या आएगा इसका, तो वो वाले क्वेश्चंस देखेंगे हम लोग। बॉडमास आपको पता है, फिर भी एक बार बता दूंगा अपने मन की शांति के लिए, मुझे पता है तुम्हें बॉडमास पता होगा, बट फिर भी एक बार मैं बता दूंगा। और ये डेसिमल एक्सपेंशन, थोड़ा रैशनल इरैशनल क्या होता है, ठीक है, वो जो रेकरिंग डेसिमल होते हैं, नॉन रेकरिंग डेसिमल होते हैं, उनको फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक। तो ये सारी चीज़ों के साथ हम एंड करेंगे इसको। तो आज का एजेंडा में क्या है, टॉपिक नंबर सेवन से लेके टॉपिक नंबर टेन तक के, सेवन टू टेन ये आज फिनिश होगा, ठीक। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम सीधा टॉपिक पे आते हैं। हाँ, ये हम लास्ट क्लास में पढ़ चुके थे, शायद यहाँ तक पढ़े थे, ये वाला सवाल हम बना लिए थे के बाद, हाँ ये वाला सवाल मैं बना लिया था, बट फिर से मैं इसी टॉपिक से स्टार्ट कर रहा हूँ। दो मिनट इंट्रोडक्शन दूंगा और फिर हम क्वेश्चन पे आएंगे, ठीक है। तो कॉपी पेन लेके अपने टूल्स वगैरह लेके रेडी हो जाइए। Decimal system quick revision last class का ही। भैया दो वैल्यूज होते हैं इसमें, एक होता है पोजिशनल वैल्यू और एक होता है रियल वैल्यू। आपको बताया था मैं टू हंड्रेड थर्टी फोर, ठीक है, टू थर्टी फोर बताया था आपको। क्या होता है ये, दिस इज टू थर्टी फोर में ये होता है मेरा यूनिट डिजिट। क्यों? क्योंकि ये वन से मल्टीप्लाई होता है, ठीक है, यूनिट डिजिट क्योंकि ये वन से मल्टीप्लाई होता है। दिस इज टेंथ डिजिट, क्योंकि ये टेन से मल्टीप्लाई होता है, और दिस इज हंड्रेड डिजिट क्योंकि ये हंड्रेड से मल्टीप्लाई होता है। किसी भी डेसिमल नंबर को मैं इस तरीके से एक्सपेंड कर सकता हूं। किस तरीके से? 234 is equals to two into, देखो हंड्रेड डिजिट है ना टू, तो उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया, plus three into ten, tenth digit है ना, इसीलिए थ्री, इसीलिए थ्री को टेन से मल्टीप्लाई किया, और फोर को किससे मल्टीप्लाई करूंगा? वन से। क्यों? क्योंकि वो यूनिट डिजिट है। देख लीजिए, left hand side is equal to right hand side आ जाएगा। जल्दी से एक बार देख लो, left hand side is equals to right hand side, two into hundred और two into hundred, three into ten and four into one. तो ये हो गया था मेरा, ये मैं आपको लास्ट क्लास में बताया था, और इस पे बेस्ड हमने ये एक क्वेश्चन किया था, इस पे बेस्ड हमने ये वाला एक क्वेश्चन किया था। मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा इस क्वेश्चन को एक बार और सॉल्व करो जल्दी से, आधे मिनट के अंदर जल्दी से सॉल्व करो इसको, विद इन हाफ अ मिनट इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। क्या है question? I plus one I plus two I plus I three plus I one is equals to two one I. तो इसको आप सॉल्व करके बताइए जल्दी से, यहीं से स्टार्ट कर रहे हैं आज का लेक्चर। जल्दी भाई, we don't have time. मैं सॉल्व करूं? क्या कहता है? देखो कुछ नहीं कह रहा, ये क्वेश्चन है, I plus one I plus two I plus I three plus I one is equals to two one I. ये था। देखो क्या हो रहा है, ये तो आई यहां पर यूनिट डिजिट ही है तो उसको एज इट इज आई लिख दूंगा, प्लस यहां पर आई है यूनिट डिजिट में और वन है टेंथ प्लेस में। देखिए वन है टेंथ प्लेस में, तो वन को किससे मल्टीप्लाई करूंगा? टेन से, और आई को वन से। यहां तक क्लियर हुआ? ये आई यूनिट डिजिट पे ही है तो ये तो वन से ही मल्टीप्लाई होगा, कोई उसमें डाउट नहीं है। बट वन आई जो है इसमें दो टर्म्स हैं, यूनिट डिजिट और टेन डिजिट, तो जो टेंथ डिजिट है वन, वो टेन से मल्टीप्लाई होगा और यूनिट डिजिट वन से। प्लस इस वाले की बात कर रहा हूं, देखो आई यूनिट डिजिट पे है और टू है टेंथ डिजिट पे, तो टू किससे मल्टीप्लाई होगा? टेन से, मतलब ट्वेंटी प्लस आई। प्लस इस क्वेश्चन को देखो, इसको I three, मतलब आई है मेरा टेंथ प्लेस पे और थ्री है मेरा यूनिट प्लेस पे, तो क्या हो जाएगा? टेन आई प्लस थ्री।
ठीक है, टेन आई प्लस थ्री। और सिमिलरली ये वाला क्या हो जाएगा, लास्ट वाला आई वन मतलब ten I plus one is equals to, यहाँ पे क्या कहानी है, टू है हंड्रेड प्लेस पे मतलब टू हंड्रेड, वन है टेंथ प्लेस पे मतलब टेन, और आई है यूनिट प्लेस पे मतलब आई। टोटल इस तरीके से बनाइए, आई होप ये क्लियर होगा। टोटल इस तरीके से बनाइए, I plus ten plus I plus twenty plus I plus ten I plus three plus ten I plus one. इसमें क्या करो, आई आई वाले को ऐड कर देते हैं, कितना आ जा रहा है ऐड करने से, I plus I two I three I thirteen I twenty three I, twenty three I plus ये दस बीस तीस हो गया, तीस और तीन हो गया थर्टी थ्री, और वन कर दो तो thirty four, thirty four is equals to two one zero plus I, ये आई इधर आ गया, twenty two I is equals to two one zero minus thirty four, कितना आ जाएगा ये सॉल्व करने से, two one zero minus thirty four कितना आएगा ये, टू वन जीरो में से थर्टी हटा दो कितना बचता है, फोर्टी हटा दोगे तो वन सेवेंटी सिक्स कर दिए ना, तो वन सेवन सिक्स। तो आई की वैल्यू कितनी आ गई, I is one seven six divide by twenty two, divide कर दो, वन से गया, ये जाता है एट से, तो आई की वैल्यू कितनी आ गई, ऑप्शन नंबर डी एट। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है इस क्वेश्चन को, इस टाइप के क्वेश्चन को। You know ये सारे क्वेश्चन CSAT के हैं, ठीक। तो तुम लोग यही बोलते हो सर ऐसा इतना इजी क्वेश्चन आएगा exam में, हमेशा मेरे से स्टूडेंट पूछते हैं सर इतना इजी क्वेश्चन आएगा exam में, मैं बोलता हूँ भाई ये exam का ही क्वेश्चन है, ठीक। तो देख लीजिए इसको, और जैसे लास्ट क्लास में सॉल्व किया था मैं, बट फिर इसके आगे बढ़ते हैं हम लोग, जल्दी से नोट कर लो, ठीक है। विदुषी, मंजू, इन सब का आंसर सही आया था, गुड हो गया। आगे बढ़ते हैं यार, कुछ नहीं है इन क्वेश्चंस में, पर ऐसे ही क्वेश्चन है, मैं कितने लाया हूँ, दो हैं, दो क्वेश्चन और हैं, सॉल्व करो। ये वही कहानी है, कुछ इक्वेशन दे दिया आपको, इस वाले सिंबल का मतलब निकालना है, क्या सॉल्व कर सकते हो उसको? वो जो सिंबल बना हुआ है बोर्ड पे, वो सिंबल का आपको वैल्यू बताना है। चलिए जल्दी से बताओ, सिंबल का मतलब क्या आएगा? Symbol stands for, question is symbol stands for, क्या इसमें भी एट आ रहा है? नहीं, करिए half a minute, not more than that.
भाई 176 बाय 22 कर दिए ना। अंतिमा का डाउट है कि कैसे आया आंसर। अंतिमा twenty two one zero minus कहाँ गया वाला क्वेश्चन, ये देखिए ना, यहाँ पे 210 था ना, ये 22 i is equals to two one zero minus thirty four, तो वो आ गया 176। फिर 176 को 22 से डिवाइड कर दिया तो आंसर इज 8। चलो ये वाला सवाल देखो, इसको सॉल्व करने के लिए ना सबसे पहले ये जो अजीब सा सिंबल दिया है ना, कुछ पत्ता गोभी जैसा दिख रहा है या फूल जैसा जो भी है, इसको <laughs> मान लो एक्स। मैं ये बार बार नहीं बना सकता, यूपीएससी वालों ने तो प्रिंट कर दिया, मेरे से नहीं होगा प्रिंट, तो मैं उसको एक्स मान रहा हूँ, ठीक। तो इक्वेशन क्या बन रहा है देखो, एक्स यहाँ पे लिखता हूँ, x plus one x plus five x plus x x plus x one is equals to one x x, ये आ जाएगा इक्वेशन ऐसा। अब वही करना है, एक्सपैंड करना है इसको। एग्जाम में कहीं नहीं लिखा है कि this is a decimal number system का क्वेश्चन, बट बाय डिफॉल्ट हमारे सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ डेसिमल number system ही पूछा जाता है, तो आप बाय डिफॉल्ट इसको एक्सपैंड कर दो, ठीक। कितना हो जाएगा, ये तो यूनिट डिजिट ही है, तो x आ गया प्लस यहाँ पर वन एक्स है मतलब टेन प्लस एक्स, क्योंकि ये टेंथ प्लेस में है और ये यूनिट प्लेस में है, प्लस यहाँ पर भी फाइव एक्स मतलब फाइव है टेंथ प्लेस में, तो ये हो गया प्लस, अच्छा x और x, यहाँ पे x जो है वो यूनिट प्लेस में भी है और टेंथ प्लेस में भी है, तो क्या बन जाएगा ten x plus x plus यहाँ पर ten x plus one, right hand side में क्या आएगा hundred plus ten x plus x, इस तरीके से लिख देंगे इसको। मैंने बस एक्सपैंड कर दिया है और कुछ नहीं किया है। और देख लेते हैं x वालों को ऐड कर देते हैं, कहाँ गया x वाला टर्म, ये है ये है ये है, कितना आ रहा है x plus x two x three x thirteen x fourteen x twenty four x, twenty four x plus ten और फिफ्टी हो गया सिक्सटी, सिक्सटी प्लस वन हो गया सिक्सटी वन। चेक करना सही तो कर रहा हूं मैं। और वो कितना आ जाएगा hundred plus eleven x, eleven को इधर ले आता हूँ, ट्वेंटी फोर में से इलेवन चला गया तो क्या बचा thirteen x is equals to sixty one उधर चला गया, हंड्रेड में से सिक्सटी वन गया तो कितना आ गया थर्टी नाइन, एक्स की वैल्यू थ्री। मतलब इससे ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन कहीं नहीं होगा।
ठीक है, इससे ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन नहीं होगा, बट ये क्वेश्चन नहीं है, ये ढाई मार्क्स हैं आपके। जो 66 का टारगेट है ना, उसमें से ढाई नंबर आ गए, देख लीजिए, थ्री इज द आंसर। हाँ जी, सत्तू वाला आ गए फिर से, और आंसर भी इस बार सही आया है। शिवी, ये सब आप लोग लास्ट क्लास अटेंड किए थे, I know, कुछ कुछ मुझे नाम जो है पहचाने हुए लग रहे हैं। देख लो, उसको कुछ नहीं करना है, बस सिर्फ सिर्फ और सिर्फ एक्सपैंड कर देना है। थ्री, ये आखिरी क्वेश्चन, बस मुझे पता है तुम लोग को बोर लग रहा है, ये आखिरी क्वेश्चन, एक ही वैल्यू फाइंड कर लो, अलग टाइप का सवाल बनाएंगे। बस ये वाला एक क्वेश्चन बना लीजिए ताकि प्रैक्टिस हमारी पूरी कंप्लीट हो जाए। हमने तीन क्वेश्चन बना लिया एक जैसा। ये वाला तुरंत एक ही वैल्यू, एक ही वैल्यू। भाई अंतिमा, सिर्फ ये क्वेश्चन ही सिंपल नहीं है, पूरा मैं क्या कह रहा हूँ, पूरा का पूरा CSAT का सिलेबस सिंपल है। वो 66 मार्क्स इसीलिए नहीं आ रहे हैं क्योंकि हम कॉम्प्लिकेट कर रहे हैं पढ़ते वक्त, हम कॉम्प्लिकेट कर देते हैं पूरा का पूरा प्रिपरेशन को। हम भागते हैं कि फॉर्मूला बता दो, शॉर्टकट बता दो, ये बता दो। इशू वही है कि सही गाइडेंस नहीं मिलती है, सही अप्रोच से नहीं प्रिपेयर किया जा रहा है इस पेपर को। वरना आप अभी तक आपने तीन लेक्चर अटेंड किया, आप और कुछ लेक्चर अटेंड कर लीजिए, जो टॉपिक तुम बोलोगे वो टॉपिक मैं यहाँ पढ़ा दूंगा जो तुम्हें टफ लगता है, और पढ़ने के बाद तुम बोलोगे सर ये तो बहुत सिंपल है, क्योंकि अप्रोच सही होना चाहिए। ठीक, तो लो इसको बना देते हैं यार, क्या कह रहा है इसमें, वही करना है, टेन और हंड्रेड वाला प्लेस ले लो तो क्या बन जाएगा, ए प्लस, डायरेक्ट लिख रहा हूं मैं, ए वन मतलब टेन ए प्लस वन, यहाँ पर टेंथ प्लेस में टू है तो ट्वेंटी प्लस ए, फिर forty plus A plus eighty plus A, this is equal to one eight A, मतलब हंड्रेड प्लस अस्सी प्लस ए, ये आ गया। तो ये ए वाले को पहले ऐड कर देते हैं भाई, कहाँ है, ये है, ये है, ये है, कितना बन गया, ए प्लस टेन हो गया eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen A plus, अब इसको वन और twenty, twenty one, forty one, sorry कहाँ गया, one plus twenty, twenty one plus forty, sixty one plus eighty, one forty one is equals to one eighty plus A. ये ए इधर आया तो थर्टीन ए, सेम इक्वेशन बन रही है क्या, और ये इधर आ गया थर्टी नाइन, चलिए ये भी काम आसान, ए इज इक्वल्स टू थ्री, कहाँ गया, option number C, option number C.
three. Simple question है ये, अब इस टाइप के सवाल नहीं करा रहा। एक वक्त था जब CSAT में हर साल आता था ऐसा क्वेश्चन, एक वक्त था जब CSAT में हमेशा पूछते थे इसी टाइप का सवाल। तो आगे बढ़े इसमें, ये क्लियर हो गया ये वाला टॉपिक, डेसिमल number system के टाइप्स किस तरीके के क्वेश्चन पूछेगा। कुछ इसमें ना आपके ये प्रॉब्लम बेस्ड आते हैं, वर्ड्स, वर्ड प्रॉब्लम जो बचपन में बोलते थे, ये क्वेश्चन जो है वर्डिंग के फॉर्म में गिवन रहेगा। तो कुछ वर्ड प्रॉब्लम के क्वेश्चन बनाते हैं अलग टाइप के, ये सारे के सारे CSAT के हैं, बन जाएंगे तो ये मत बोलना कि ईजी है, ठीक है, सारे CSAT के हैं। बनाइए तो इस क्वेश्चन को क्या कहता है ये, ये डिविजिबिलिटी वाला क्वेश्चन है। आपको मैं लॉ ऑफ डिविजिबिलिटी पढ़ाया था लास्ट क्लास में, इसको ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को जल्दी से, इस क्वेश्चन को एक बार ट्राई करो, फिर मैं सॉल्व करता हूँ। देखो मंजू ने वही पूछा जो मैंने बोला था, जो स्टूडेंट्स पूछते हैं। ऐसा नहीं कि तुम लोग भी अलग हो, तुम लोग भी वैसे ही हो जैसे बाकी स्टूडेंट्स रहते हैं, तो तुम्हारे डाउट्स भी सेम रहते हैं। और इतने समय से पढ़ा पढ़ा के मुझे तुम्हारे डाउट भी पता है क्या आते हैं। चलो नहीं, आ, कर्मेंदु ने आंसर दिया है, आंसर दिया है कि क्या दिया है पता नहीं, क्या लिखे हो भाई। हाँ सत्तू वाले ने आंसर दे दिया, गुड। सत्तू वाला भाई तुम बिहार से तो नहीं हो? हाँ देखो क्या कह रहा है question, a number is of two digit, दो डिजिट का नंबर है, बंद कर दीजिए अटेम्प्ट करना, यहां ध्यान दीजिए। Number is of two digit, दो डिजिट का नंबर अगर मुझे नहीं पता है तो मैं नंबर को क्या मान ले रहा हूं, एक्स वाई। क्या है ये मेरा ओरिजिनल नंबर, ओरिजिनल नंबर मेरा क्या है, एक्स वाई, ठीक। अच्छा, the position of digit is interchanged, ठीक है, the position of digit is interchange, तो नया नंबर क्या बना, डिजिट को इंटरचेंज कर दिया, मतलब पहले था एक्स वाई, अब क्या हो जाएगा वाई एक्स। यूनिट डिजिट को टेंथ डिजिट कर दिया, टेंथ डिजिट को यूनिट डिजिट कर दिया, ठीक। अब क्या बोल रहा है, the position of digit is interchange and new number is added to the original number, मतलब जो ओरिजिनल नंबर था एक्स वाई, इसी में मैंने नए नंबर को ऐड कर दिया। तो आपको बताना है कि जो रिजल्टेंट नंबर आएगा वो 11 से डिविजिबल होगा कि नहीं होगा, ठीक, ये है सवाल। तो X Y plus Y X को मैं एक्सपैंड करके लिख सकता हूँ, ये एक्स वाई क्या हो जाएगा, टेन एक्स प्लस वाई, क्योंकि ये है आपका यूनिट डिजिट में, ये है आपका टेंथ डिजिट में। और वाई एक्स को कैसे लिख सकता हूं मैं, टेन वाई प्लस एक्स, क्योंकि भाई ये है टेंथ डिजिट में और ये है यूनिट डिजिट में।
इन दोनों को ऐड कर दिया एज इट इज, तो क्या बन जाएगा 11x प्लस 11y, 11 को बाहर ले लो, x प्लस वाई आ गया, x प्लस वाई आ गया। अब x प्लस वाई की वैल्यू कुछ भी हो, इन शॉर्ट x और y की वैल्यू कुछ भी हो, क्योंकि बाहर में ये 11 है तो ये हमेशा 11 से डिविजिबल हो जाएगा, तो इसका आंसर आएगा डी। x और y की वैल्यू कुछ भी रहे, बट क्योंकि 11 ब्रैकेट के बाहर है तो ये हमेशा 11 से डिविजिबल होगा। तो ये सवाल था, इसको लिख लीजिए जिनसे नहीं बना, बट आई होप सबसे बन गया होगा, आई होप हर किसी से बन गया होगा। बहुत सिंपल सा सवाल है, ठीक है। 11 ब्रैकेट में x प्लस वाई, देख लो एक बार, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ अगले सवाल पे। ये कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स हैं number system पे ही बेस्ड, तो जिसको मैं सॉल्व करवा दे रहा हूँ आपको यहीं पर, यहीं के यहीं। ये वाला एक और क्वेश्चन वैसे ही है, थोड़ा सा अलग ट्विस्ट कर दिया है बस, बनाइए इसको। तो अब तुम लोग समझ गए हो ना कि जब भी सेशन स्टार्ट होगा टाइम पे आना है, और दूसरा अपना कॉपी पेन लेकर आना है, और कैलकुलेटर से दूर रहना है। मैं कैलकुलेटर यहाँ यूज़ कर लूँगा, बट तुम्हें यूज़ नहीं करना है क्योंकि पेपर तुम्हें देना है। देखो उस क्वेश्चन को पढ़ के क्या कहता है। हम्म, मैं कैलकुलेटर यूज़ कर सकता हूँ, तुम लोग यूज़ नहीं कर सकते, तुम्हें पेपर देना है, मुझे नहीं देना, मेरे अटेम्प्ट खत्म हो गए हैं, मेरा काम आप लोगों की हेल्प करना है। सी आ रहा है आंसर 42। सब क्वेश्चन ऐसे ही अप्लाई करेंगे, अंतिमा पूछ रही है। यार देखो वो क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा, एग्जाम में थोड़ी ना ऐसे कंपार्टमेंटलाइज वे में आएगा कि ये number system का है, ये रेशियो प्रोपोर्शन का है, ये एवरेज का है, ये टाइम वर्क का है। क्वेश्चन पढ़ के आपको डिसाइड करना पड़ेगा, वो आपको समझ में आ जाएगा। आपको जब क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेंगे हम तो आपको समझ में आ जाएगा। देखो मैं बनाता हूँ क्या कह रहा है, दो डिजिट नंबर, जैसे ही दो डिजिट नंबर आया मेरे को नहीं पता था तो मैंने मान लिया एक्स वाई। जिन लोग भी टेंथ के बाद मैथ्स नहीं पढ़े हैं, ठीक है, आप में से जितने भी लोग हैं टेंथ के बाद मैथ्स नहीं पढ़े हैं या टेंथ के बाद मैथ्स पढ़े भी हैं, ये एक्स और वाई देख के घबराना मत, ठीक है। ये जो अलजेब्रा जो होता है वो हमारा काम आसान करने के लिए बनाया गया है, तो कभी भी इसको एज्यूम अलजेब्रा देख के टेंशन में मत आइएगा। तो एक्स वाई को मैंने नंबर मान लिया, such that product of the digit is 8, मतलब x into y is equals to 8, ये भी गिवन है। When 18 is added to the number, digits are reversed, मतलब x, uh, sorry, एक्स वाई में जब मैं 18 ऐड कर दूंगा तो डिजिट रिवर्स हो जाएंगे, क्या बन जाएगा वाई एक्स। ठीक, एक्सपेंड कर देता हूं इसको, क्या आ जा रहा है ये ten x plus y plus eighteen is equals to ten y plus x. सबको इधर ले आते हैं, क्या आ जाएगा nine x minus nine y plus eighteen is equal to zero. Nine common ले लेते हैं तो क्या आ गया finally x minus y plus two equal to zero, x minus y plus two equal to zero. अच्छा, इसी क्वेश्चन से मैं ये निकाल सकता हूं x is equals to eight by y, ये बिल्कुल निकाला जा सकता है ना, x is equals to eight by y, तो यहां पे पुट कर दो x is equals to eight by y, तो क्या बन जाएगा equation eight by y minus y plus two equal to zero. Equation क्या बन गया, y को एलसीएम ले लिए तो eight minus y square plus two y equal to zero, minus sign हटा देते हैं तो क्या बन जाएगा y square minus two y लिखता हूं एट को बाद में, ये इक्वेशन ऐसा आ जाएगा y square minus two y minus eight equal to zero. एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। अब क्या हो जाएगा, सिंपल सा है, y square minus four y plus two y minus eight equal to zero, इन दोनों को अलग अलग ब्रैकेट में डाल दो, आ गया y माइनस फोर और y plus two, this is equal to zero. तो y की वैल्यू कितनी आ गई minus two comma four, minus two को नेग्लेक्ट कर दीजिए, y की वैल्यू आ गई फोर। अगर y की वैल्यू फोर आ गई तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी एट बाय फोर मतलब टू, तो आंसर क्या आ जाएगा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर। विदुषी का कहना है कि पेन पेपर नहीं लग रहा है, देख के ही हो जा रहा है। ये क्वेश्चन सिंपल है, क्योंकि ये क्वेश्चन सिंपल है, देख लीजिए, इसमें कोई डाउट है तो बताइए जल्दी से। सिंपल सा क्वाड्रेटिक बनेगा, y की वैल्यू फोर आएगी, x की वैल्यू टू आएगी। जिन लोग भी फोर्टी टू आंसर दे रहे थे वो गलत है, twenty four is the right answer. Forty two कैसे आंसर होगा यार, फोर्टी टू में अट्ठारह जोड़ोगे तो ट्वेंटी फोर मिलता है क्या? क्वेश्चन में क्या दिया है, ओरिजिनल नंबर में अट्ठारह ऐड कर रहा हूं तो डिजिट रिवर्स हो रहे हैं, तो फोर्टी टू में अट्ठारह ऐड करूंगा तो डिजिट रिवर्स हो रहे हैं। हाँ भाई क्वेश्चन पढ़ो ना आंसर निकालने से पहले, आपने ऐड किया हुआ बता दिया, वो नहीं बताना है, ओरिजिनल नंबर बताना है। Original number is twenty four, find the number, find the original number, ठीक है, answer is twenty four not forty two.
चलिए देख लीजिए इसको, फिर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये क्या आ गया? अच्छा हाँ, ये वाला भी एक इंपॉर्टेंट आपके लिए अनाउंसमेंट है, इसको भी एक मिनट देख लेते हैं हम लोग। क्या करना है आपको, देखो क्या करना है ये मैं बता रहा हूँ, ठीक है। Final decision is yours, but मेरा काम क्या है आपको ये बताना कि studyiq dot com पे जाइए, वेबसाइट पे। जैसे ही आप studyiq dot com की वेबसाइट पे जाओगे, एक नया कोर्स लॉन्च हो रहा है आप लोगों के लिए, that is known as S I P plus, success in prelims plus 2023 के लिए, ठीक। इस पे क्लिक करोगे तो ऐसा करके कुछ खुलेगा, 7500 का कोर्स है, बट इस और ये क्या चीज़ है कि आपका 19 दिसंबर को 7 बजे से स्टार्ट होगा ये कोर्स। क्या चीज़ है कोर्स, ये देख लेते हैं एक बार। देखिए ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि Prelims में लेकर हमेशा ये इशू रहता है कि सर जैसे जैसे टाइम नज़दीक आता है ना, एंग्जाइटी बढ़ती है और Prelims का पेपर हम खराब कराते हैं, Prelims का पेपर हम बिगाड़ के आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि एंग्जाइटी के कारण। जहां एक बार फेब या मार्च आ गया आपका, वो एक पैनिक आ जाता है कि यार मैं क्या पढ़ूं, मतलब इतना कुछ है पढ़ने के लिए, शुरू कहाँ से करूं, कैसे Current Affairs पढ़ूं, कैसे Static पढ़ूं। अब Static पढ़ रहा हूं तो NCERT पढ़ूं कि स्टैंडर्ड बुक पढ़ूं, समझ रहे हो? ये डाउट्स आते हैं आप लोगों के, या आप लोगों ये ये मतलब आज से 4 साल 5 साल पहले मेरे भी डाउट हुआ करते थे कि यार Current Affairs पहले पढ़ लूं कि Static पहले पढ़ लूं, Static में NCERT पढ़ लूं कि ये पढ़ बुक पढ़ लूं। फिर जहां जैसे ही आया अप्रैल खत्म हुआ, मई स्टार्ट होने वाला हो, तब लगता था यार अब रिवीजन कैसे करूं, रिवीजन का तो कुछ नोट्स ही नहीं है मेरे पास, क्या फिर से पूरी स्टैंडर्ड बुक पढ़ूं, टेस्ट पेपर लगाऊं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाऊं, CSAT पहले पढ़ूं कि इकोनॉमिक सर्वे या इंटरनेशनल रिलेशन या Current Affairs पहले पढ़ूं या इंडियन ईयर बुक पहले पढ़ूं। क्योंकि हम एक हायरार्की सेट करके नहीं रखते हैं, ठीक है, हम एक हायरार्की सेट करके नहीं रखते हैं, इसलिए बड़ी कंफ्यूजन हो जाती है। और फिर प्रिपरेशन बहुत हैफाजार्ड वे में होती है और फिर वो exam में दिख जाता है। क्योंकि exam के दिन की कहानी मैं आपको सुनाया था लास्ट क्लास में, I hope आप लोगों को याद होगा। क्या कहानी थी कि पाँच साढ़े पाँच बजे उठेंगे पेपर देने के लिए, 2 से 3 घंटा ट्रैवल करके जाएंगे पेपर देने, 9:30 से 11:30 के पेपर में, जीएस पेपर में हम जूझेंगे, क्योंकि आपकी प्रिपरेशन कितनी भी अच्छी हो वो हर एक क्वेश्चन में एक ऑप्शन ऐसा दे देता है जो हमको कंफ्यूज कर देता है, जिसके बारे में कभी सुने नहीं रहते। वो सब करके आने के बाद जो 3 घंटा होता है 11:30 बजे से लेकर 2:30 बजे तक के, वो हमें 40 डिग्री टेम्परेचर पे बिताना पड़ता है बाहर पार्क में बैठ के, है ना। तब तक के दिमाग का मतलब वो ना जो आपकी एफिशिएंसी रहती है उसका सिर्फ 20 या 30% बचता है, और तब जाके देना पड़ता है CSAT का पेपर।
तब जाके CSAT का पेपर टफ नहीं होता, पर वो जो कंडीशन होती है ना उस दिन की, वो उस पेपर को टफ बना देती है। इसलिए CSAT को कहा जाता है कि CSAT को समय देना पड़ेगा, चाहे आपका एप्टीट्यूड अच्छा हो या चाहे आपका एप्टीट्यूड अच्छा ना हो, but you have to give it a time, क्योंकि यूपीएससी ने ठान लिया पेपर। अच्छा, ऐसा नहीं है कि बाय लक पेपर आपका टफ हो जा रहा है, आपका बैड लक था तो तीन साल से CSAT का पेपर टफ आ रहा है, ठीक है। ये क्या हो गया, हाँ, कि बाय लक नहीं है कि CSAT का पेपर टफ आ रहा है। अगर यूपीएससी तीन साल चार साल से पेपर टफ कर रही है, मतलब वो एक पैटर्न स्टैब्लिश कर रही है कि भाई CSAT का जो ग्राफ है ना वो और ऊपर ही जाएगा डिफिकल्टी का। यूपीएससी ने ठान लिया है कि भाई 66 नंबर्स नहीं लाने देंगे हम आसानी से। जो बच्चा सीरियस है, जो बच्चा प्रैक्टिस करके आ रहा है, जो बच्चा पढ़ के आ रहा है, वो जो है आपका क्लियर कर लेगा इजीली, बट जो टाइम पास कर रहा है उसको होगी प्रॉब्लम। तो इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो मैं आपको बोला था कि उस वेबसाइट पे जाके studyiq.com में जाओ, एसआईपी कोर्स खोलो, इसमें जब आप कंटेंट में देखोगे कि यार फीचर्स क्या है इस प्रोग्राम के, सबसे पहले तो लाइव है रिवीजन क्लासेस, मैं और जो बाकी टीचर्स हैं अलग अलग सब्जेक्ट के, वो लाइव आपके साथ इंटरेक्ट करेंगे, ठीक। उसके साथ साथ क्या है, इंटीग्रेट करना Static और Current Affairs को, Static एंड Current Affairs दोनों इंपॉर्टेंट पिलर हैं आपके पेपर के, इन दोनों को इंटीग्रेट करना, ठीक। NCERT स्टैंडर्ड बुक को कवर करना, हर एक क्लास के बाद आपका टेस्ट होगा, रिवीजन बुकलेट देना ताकि आप रिवाइज कर सकें। CSAT की क्लासेस मैं ही कंडक्ट कराऊंगा, बाकी यूपीएससी टेस्ट और ऑल इंडिया ओपन टेस्ट, ये सारी चीज़ें होंगी। तो आपको इसका कंटेंट देख के आपको डिसाइड करना है कि हाँ यार मेरे पास ये ये चीज़ें नहीं हैं, या ये चीज़ें अगर मुझे मिले तो मेरा Prelims का पेपर निकल जाएगा अच्छे से। क्योंकि एम क्या होना चाहिए आपका, प्री का पेपर दे कर आऊँ और एक महीने तक के कट ऑफ का मैं डिबेट ना करूं, मैं इतना श्योर रहूं कि भैया पेपर दे के आया हूं, मैं कट ऑफ क्लियर कर रहा हूं, दो दिन बाद मेंस की तैयारी स्टार्ट कर रहा हूं। ढाई महीने से ज़्यादा नहीं मिलता। अगर Prelims के बाद आपने दो या तीन दिन के अंदर अंदर अपने मेंस की तैयारी नहीं चालू की तो मेंस निकल जाता है फिर, ठीक। तो ये एक बार आप कोर्स देख लीजिएगा, इसका ये चालू हो रहा है उन्नीस December से, लाइव होगा शाम के सात बजे से। और हाँ, और इसमें ये जो है मेरा कोड है ए टी लाइव, अंकित तिवारी लाइव से आया है, ए टी लाइव, अगर ये यूज़ करोगे तो सिक्स थाउजेंड का कोर्स पड़ेगा। तो ये आप देख लीजिएगा, बट एक बार उस कोर्स के फीचर्स जरूर देखना और अपने आप से सवाल करना क्या ये चीज़ें हैं मेरे पास, ठीक। तो ये एक छोटा सा इन्फो था, ये हम कर लिए थे। आखिरी क्वेश्चन क्या बनाए थे, ये वाला बनाए थे। चलो हाँ, एक और क्वेश्चन, ये वाला ट्राई करो, एक बार ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो।
एक बार ये क्वेश्चन ट्राई करो, एक बार ज़रूर जाके पढ़ना वो कि क्या है ही मेरे पास ये चीज़ें, क्योंकि Prelims क्लियर करना, Prelims एक कॉन्फिडेंस से क्लियर करना, दोनों चीज़ें ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि ठीक है बना के आ गए, अब एक महीने तक डिबेट कर रहे हैं, अब बाद में आ रहा है रिजल्ट तो क्लियर कर भी ले रहे हैं, बट कोई मतलब नहीं, ढाई महीने में से एक महीना अगर वेस्ट कर दिए तो। बनाइए इस क्वेश्चन को जल्दी से, एक बार ट्राई कीजिए। क्या बोल रहा है देखो, क्या बोल रहा है, difference between two positive number is three. कुछ भी चीज अगर नहीं गिवन है ना, let two positive numbers be x and y, कुछ भी नहीं मेंशन किया है ना, तो x और y मान लो। क्या बोला है, difference between two positive number x minus y is equals to three. अच्छा और क्या है, sum of their square is three sixty nine, मतलब x square plus y square is equals to three sixty nine. दो नंबर का डिफरेंस भी दे दिया है और दो नंबर के स्क्वायर का सम भी दे दिया है, ठीक। Then the sum of the numbers is, मतलब आपसे पूछा है x प्लस वाई कितना होगा, ये आपसे पूछा है, x प्लस वाई कितना होगा ये आपसे पूछा गया है। कुछ नहीं करना है यार, ये देखो x square plus y square equals to three sixty nine, x square y square is equals to three sixty nine. यहां से एक इक्वेशन बना लेता हूं मैं, x is equals to three plus y, उसको यहां पुट कर देता हूं। X is equals to three plus y मतलब क्या बन गया, थ्री प्लस वाई का whole square plus y square equal to three sixty nine. A plus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला आप लोगों को पता है, a square plus b square plus two a b. तो लो आगे सॉल्व कर दो, क्या करना है, nine plus y square plus three two ज़ा six y plus y square is equals to three sixty nine. तो क्या बन जाएगा, सब ऐड करने से, सब ऐड करने से आ जाएगा twice of y square plus six y. ये इधर आ गया थ्री सिक्सटी नाइन, तो नाइन से माइनस हो जाएगा, minus three sixty is equals to zero. तो टू से डिवाइड कर दो तो y square plus three y minus one eighty आएगा ना, वन से, हाँ वन एट्टी इक्वल टू जीरो। ये क्वेश्चन आ गया, y square plus three y minus one eighty equal to zero. अब देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, वन एट्टी थ्री चाहिए ना मेरे को, तो क्या हो जाएगा, हम्म, नाइन टू से तो नहीं होगा। वन एट्टी का अगर मैं रूट्स निकालूं तो कितना आ रहा है, वन एट्टी होता है एटीन इंटू टेन, और इसको क्या कर सकते हैं, six into three into फाइव इंटू टू, ठीक है, ऐसा कुछ आ रहा है। आ, मुझे चाहिए यहाँ पे थ्री का गैप, तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ठीक है, ट्वेल्व और फिफ्टीन हो जाएगा। तो ये बन जाएगा आपका y square plus twelve y, sorry y square minus twelve y, y square minus twelve y plus fifteen y minus one eighty is equal to zero. अगर क्वाड्रेटिक सॉल्व करना नहीं आता है तो कमेंट में बता देना मेरे को कि क्वाड्रेटिक सॉल्व करना नहीं आता है। मैं कभी एक सेशन लेकर आपको, आज तो नहीं क्योंकि आज मुझे number system फिनिश करना है, कभी अलग से एक सेशन लेके छोटा सा क्वाड्रेटिक सॉल्व करना सिखा दूंगा। आप मेंशन कर दीजिएगा कमेंट में कि नहीं आता है क्वाड्रेटिक सॉल्व करना। तो ये इस तरीके से बन गया, क्या आ जाएगा फाइनली, y माइनस ट्वेल्व और y plus fifteen, this is equal to zero. तो y की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस प्लस ट्वेल्व और माइनस फिफ्टीन, तो माइनस फिफ्टीन नेग्लेक्ट कर दो, y की वैल्यू आ गया प्लस ट्वेल्व, x की वैल्यू आ गया फिफ्टीन, ठीक है। तो ऐसा बन गया यहाँ पर, यहाँ लिख देता हूँ x is equals to fifteen, y is equals to twelve, fifteen plus twelve करूंगा, answer is twenty seven, C, answer is option number C twenty seven, ठीक। अरे इस लाइव वाले में मत करो, जब लेक्चर हो जाएगा तो जो कमेंट होता है ना बॉक्स नीचे में बनता है जो, उसमें लिख देना, तो मैं आपका कल या परसों कभी कोई सेशन रख के क्वाड्रेटिक सॉल्व करना सिखा दूंगा। बहुत सिंपल है, कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है ये सॉल्व करना। इनफैक्ट अगर प्रैक्टिस हो ना तो ये आपको समझाने के लिए इतना लिखा हूँ, मुझे इतना भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आंसर आ जाता है। तो ये हो गया आपका आंसर आएगा, x का वैल्यू पंद्रह, y का वैल्यू बारह, दोनों को ऐड करोगे सत्ताईस इज द फाइनल आंसर। ये ये मेरा रफ पेज था। धीरे धीरे क्वेश्चन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता जाएगा, वैसे है ये भी सिंपल, पर थोड़ा सा लेवल बढ़ता रहेगा। तो लिख लीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये एक और, ये एक अच्छा क्वेश्चन है, ये वाला बनाइए। कितने क्वेश्चन हैं और? आ, तीन क्वेश्चन और हैं इसके। आ, इस क्वेश्चन में ध्यान रखना, ये एक्चुअली सिस्टम रीड नहीं करता है। जहां जहां पर ये बना है ना क्वेश्चन मार्क वाला डब्बा, बेसिकली वो रुपीस का साइन था, वो था रुपीस का साइन। तो बस ये ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन में कि जो डब्बा और क्वेश्चन मार्क है ना, इसमें मैंने रेड से लिख दिया है, this is symbol of rupees. ये वाला क्वेश्चन बनाओ, क्या कहता है।
जल्दी से एक बार पढ़िए इसको, क्या कह रहा है क्वेश्चन। रियाज ने बोला है कि इससे सिंपल वे लाइए सॉल्व करने का। यार इससे सिंपल और क्या वे होगा? ये तो मैंने इक्वेशन पूरा लिख के सॉल्व किया ताकि तुम्हारी कॉपी में एज अ नोट्स रहे, वरना ये इतना कोई बड़ा मेथड नहीं है, सिंपल ही वे है ये, इससे ज़्यादा सिंपल और कुछ नहीं है। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, इन एड ऑफ चैरिटी, कोई चैरिटी चल रही थी, हर एक स्टूडेंट ने क्लास में कितना कंट्रीब्यूट किया, उन्होंने जितने टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट थे उतने पैसे कंट्रीब्यूट किए। ये चीज क्लियर हुआ है? क्या कह रहा है? Contribute as many as rupees as number of student in the class. मतलब अगर पांच स्टूडेंट थे क्लास में, एक हाइपोथेटिकली एज्यूम कर लेते हैं कि अगर पांच स्टूडेंट थे क्लास में तो हर एक बच्चे ने पांच पांच रुपया कंट्रीब्यूट किया। अगर दस स्टूडेंट होते क्लास में तो हर एक बच्चा दस दस रुपए कंट्रीब्यूट करता। ये था चैरिटी का क्वेश्चन, ठीक है। With additional contribution of rupees two by one student only, total collection आया है फोर फोर्टी थ्री रुपीज। तो आपको बताना है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं। ये है क्वेश्चन। क्वेश्चन समझ में आया कि जितने बच्चे थे उतना ही पैसा हर एक बच्चे ने कंट्रीब्यूट किया, एक को छोड़ के, क्योंकि उस एक ने जो है दो रुपया एक्स्ट्रा किया था with additional contribution of rupees two. और टोटल कंट्रीब्यूशन कितना इकट्ठा हुआ? फोर फोर्टी थ्री। तो आपको बताना है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने थे क्लास में। देखो कैसे बनेगा, let number of student be X, कितने बच्चे हैं टोटल? एक्स बच्चे हैं, ठीक। कायदे से सबको कितना कंट्रीब्यूट करना चाहिए? हर एक बच्चे को एक्स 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 कंट्रीब्यूट करना चाहिए, बट ऐसा नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि एक जो बच्चा था उसने जो है दो रुपया एक्स्ट्रा कंट्रीब्यूट किया। मतलब मैं ऐसे लिख सकता हूं कि एक्स रुपए कितने बच्चों ने कंट्रीब्यूट किया? एक्स माइनस वन बच्चों ने, और आखिरी जो बच्चा था उसने एक्स प्लस टू कंट्रीब्यूट किया। टोटल कंट्रीब्यूशन कितना आया ये सब करने के बाद? फोर फोर्टी थ्री। मेरे को बताइए ये समझ में आया कि नहीं आया? क्या लिखा है मैंने? ये समझ में आया कि नहीं आया मैंने क्या लिखा है? कि एक्स बच एक्स माइनस वन बच्चों ने एक्स रुपीस कंट्रीब्यूट किया और जो एक आखिरी बच्चा बचा था उसने, या आखिरी बच्चे ने x plus two rupees contribute कर दिया।
हो गया क्वेश्चन। मल्टीप्लाई करो कितना आएगा, x square minus x plus x plus two is equals to four forty three. ये माइनस एक्स ये एक्स इससे कट गया, x square is equals to four forty three minus two, मतलब कितना आ गया finally, x square is equals to four forty one. X कितना आ गया ट्वेंटी वन, फोर फोर्टी वन क्या है, ट्वेंटी वन का स्क्वायर। तो अगर फोर फोर्टी वन का रूट लिखो लोगे तो ट्वेंटी वन आ जाएगा answer. Total number of student in the class twenty one. Twenty one का मतलब क्या है, देखो यहां पर मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं फिर से। ट्वेंटी वन स्टूडेंट का मतलब क्या है, बीस स्टूडेंट्स ने इक्कीस रुपया दिया प्लस एक स्टूडेंट ने इक्कीस प्लस दो कर दिया, कंट्रीब्यूशन थोड़ा सा ज्यादा कर दिया, ये है इसका मतलब। सर ये क्वेश्चन ऑप्शन से इजी हो जाएगा, बिल्कुल ऑप्शन से भी कर सकते हो, जैसा चाहो वैसे कर सकते हो, बट अगर क्वेश्चन में कुछ चेंजेस कर देता तो जरूरी नहीं कि हर बार ऑप्शन से आंसर आए, इसलिए मैंने आपको तरीका बता दिया, इसलिए मैंने आपको तरीका बता दिया, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अगर मैं x मान लूं तो भाई x रुपया कंट्रीब्यूट किया कितनों ने, x माइनस वन, एक कम ने, क्यों? क्योंकि उस एक बच्चे ने x प्लस टू कंट्रीब्यूट किया है, लिखा है दो रुपया एक्स्ट्रा। और फिर आगे तो सिंपल सा मैथ्स है, देख लीजिए इस क्वेश्चन को। मैं ऑप्शन से इसलिए आंसर पे नहीं जाता हूं क्योंकि हमारा काम सवाल बनाना नहीं है, हमारा काम इन सवालों से कंसेप्ट को समझना है। exam में थोड़ी ना ये क्वेश्चन फिर से आएगा, exam में कुछ चेंज करके पूछ देगा आपसे, इसलिए हम एक्चुअल तरीके से। और ये ये ना दस से पंद्रह सेकंड लगते हैं, ऐसा नहीं है कि बड़ा है ये मेथड। देख लो इसको, फिर आगे बढ़ूंगा मैं नेक्स्ट सवाल पे। ट्वेंटी वन, रियाज, निवेदिता, सबका आंसर आया है ट्वेंटी वन, गुड। अरे हर क्लास में, मतलब मेरे हिसाब से हर क्लास में बीस से पच्चीस लोग ऐसे हैं जो मेरे साथ क्वेश्चन सॉल्व कर ले रहे हैं, एटलीस्ट मिनिमम। ये अच्छी चीज़ है, ठीक। आगे बढ़े इसको, ये वाला क्वेश्चन क्लियर है। और कितने क्वेश्चन थे, एक और दो, ये दो क्वेश्चन बनाने हैं आपको। फिर मैं नया टॉपिक पे आऊंगा, ये वाला यूनिट डिजिट वाला, इसका आपको तरीका बताऊंगा किस तरीके से सॉल्व करना है। ये वाला क्वेश्चन बनाओ, सेम है, जहां पे क्वेश्चन मार्क है वो रुपीस का सिंबल है, ये रुपीस का सिंबल नहीं रीड करता भाई, क्या करें, ये जो है रुपीस का सिंबल रीड नहीं करता कंप्यूटर। बनाइए वाला क्वेश्चन, अजय जी ने लिखा है नमस्ते सर। भाई अजय टाइम पे आया करें, आप जो है पचास मिनट लेट हैं क्लास के। चलो पढ़ो क्या कह रहा है क्वेश्चन। एक पर्सन के पास सिर्फ एक रुपए और दो रुपए के ही सिक्के हैं, only one rupees and two rupees coin, ठीक। टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स है पचास और अमाउंट कितना है पचहत्तर। सिर्फ एक और दो रुपए के सिक्के थे, टोटल सिक्के हैं पचास और अमाउंट कितना हुआ है मिला के सेवेंटी फाइव। तो आपको number of rupees one and rupees two coin आपको बताने हैं। एक रुपए और दो रुपए के सिक्के कितने होंगे आपको ये बताने हैं। वासु और तनु ने बोला है sir option number D and option number B. चलिए चेक करते हैं। वही मेरी कहानी, लेट रुपीज वन के कॉइन कितने हैं और लेट रुपीज टू के कॉइन कितने हैं वाई, ठीक। एक रुपए का सिक्का है एक्स और दो रुपए का सिक्का है Y. Total number of coins कितने हैं, मतलब x plus y is equals to fifty. अच्छा अमाउंट कितना होगा, एक बात बताओ, अगर मेरे पास एक रुपए के दस सिक्के हैं, अगर मेरे पास, लिखना बंद करिए, इधर ध्यान दो, अगर मेरे पास एक रुपए के दस सिक्के हैं तो टोटल अमाउंट कितना हुआ मेरे पास? अगर एक रुपए के दस सिक्के हैं तो टोटल अमाउंट कितना हुआ मेरे पास, दस रुपए हो जाएगा। पर अगर मेरे पास दो रुपए के दस सिक्के हैं, दो रुपए के दस सिक्के, तो अमाउंट कितना होगा मेरे पास? दो रुपए के दस सिक्के, अमाउंट इज ट्वेंटी। तो देखो वही वही क्वेश्चन लिख रहा हूं मैं कि एक रुपए के एक्स सिक्के हैं तो अमाउंट कितना होगा, एक्स प्लस दो रुपए के वाई सिक्के हैं तो टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा, टू वाई। और कितना आ रहा है टोटल अमाउंट, सेवेंटी फाइव। हो गया दो इक्वेशन। आई होप ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर दो रुपए के वाई सिक्के हैं तो अमाउंट कितना होगा, टू वाई। हो गया यार, माइनस कर दो दोनों इक्वेशन को, ये एक्स कैंसिल हो जाएगा, वाई माइनस टू वाई करूंगा तो माइनस वाई आएगा, फिफ्टी माइनस सेवेंटी फाइव करूंगा तो माइनस ट्वेंटी फाइव आएगा, कट गया। वाई की वैल्यू हो गई ट्वेंटी फाइव, तो इस इक्वेशन से एक्स की वैल्यू कितनी हो गई, ट्वेंटी फाइव। मतलब ये क्या है, एक रुपए का सिक्का और ये क्या है, दो रुपए के सिक्के। ऑप्शन नंबर डी देख लीजिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। वाई की वैल्यू भी ट्वेंटी फाइव, एक्स की वैल्यू भी twenty five. Note it down.
आज हमारी तीसरी क्लास है और आधी क्लास कहने लगी है कि CSAT इजी है। You know, ये अचीवमेंट होता है एक टीचर का। लिख लो उसको, लिख लो, आगे बढ़ते हैं। एक last word problem question, last question, ये वाला एक क्वेश्चन बना लीजिए, फिर एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। ये भी वैसा ही है, ये भी वैसा ही क्वेश्चन है, बनाओ उसको। निवेदिता ने कहा है कि आंसर डी होगा। निवेदिता आप बना रही हैं या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का बुक लेके बैठी हैं? सीधा पलट मिला के कि ये वाला क्वेश्चन सर पूछें, ऑप्शन नंबर डी, ऐसा तो नहीं है? हम्म, क्या कह रहा है देखो, नंबर कंसिस्ट ऑफ थ्री डिजिट। ठीक है भाई, तीन डिजिट है, तीन डिजिट का नंबर मतलब एक्स वाई जेड, तीन डिजिट का नंबर मतलब एक्स वाई जेड। अब क्या बोल रहा है, मिडिल वन इज जीरो। लो काम और आसान हो गया, वाई को जीरो कर दिया मतलब एक्स जीरो जेड नंबर आ गया मेरा। ठीक, middle one is zero, there sum is four. ठीक, ये है मेरा नंबर और उन तीनों डिजिट का जो सम है मतलब x plus z is equals to four है, ये भी गिवन है। ये दो चीजें गिवन हो गई हैं। If the number is formed by interchanging first and last digit is greater than the number itself by 198, uh, then the difference between the first and the last digit is. एक तीन डिजिट का नंबर है x y z, y zero है, x plus z is equals to four है। ठीक है, अब देखो मैंने डिजिट को इंटरचेंज कर दिया एक्स और जेड को, तो क्या बोल रहा है, जो नया नंबर बनेगा जेड जीरो एक्स, ये जो है, uh, if the number formed by interchanging first and last greater than the number itself by 198, मतलब जो ओरिजिनल नंबर है उससे 198 ज्यादा होगा। ये एक इक्वेशन बन गई, x zero, uh, z zero x is equals to x zero z plus one ninety eight. तो आपको वही difference between first and last digit निकालना है, निकाल लो। इसको क्या लिखोगे, hundred z plus x is equals to hundred x plus z plus one ninety eight. तो क्या बन रहा है इक्वेशन, ये उधर चले जाएगा, ninety nine z is equals to ninety nine x plus one ninety eight. Divide कर दो नाइन्टी नाइन से, क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा z is equals to x is x plus two. और यहां से क्या निकला था, z is equals to, इस वाले इक्वेशन से अगर z निकालूंगा तो क्या आएगा, z is equals to four minus x, z is equals to x plus two आया और this is equals to four minus x। तो x को इधर ले जाओ, टू को उधर ले जाओ, क्या बन जाएगा ये two x is equals to two. तो x की वैल्यू आ गई वन, और जब x की वैल्यू आ गई वन तो यहाँ से z की वैल्यू आ गई थ्री। आपसे पूछा है difference between first and the last digit, तो क्लियर दिख रहा है वन और थ्री माइनस कर दोगे क्या आंसर आएगा, टू। वन और थ्री आंसर आ जाएगा two, option number B. Good. Karmendu और राजन का आंसर आया था, शिवी का भी आंसर आया था। क्लियर हुआ है क्वेश्चन क्या कह रहा था? या सुधाकर का भी सही आ गया, गुड सुधाकर। तो आपको बनाना ऐसे ही है, स्टेटमेंट पढ़ते रहिए, इक्वेशन लिखते रहिए, एंड में इक्वेशन सॉल्व हो जाएगा। तो ये आपका डेसिमल number system का आखिरी सवाल था। इतने सारे सवाल CSAT में पूछे हैं मैंने, सारे के सारे ही सॉल्व करवा दिए हैं आपको, देख लीजिए एक बार, फिर एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। रियाज ने कहा फिर से एक्सप्लेन करिए, ठीक है यार। देखो तीन डिजिट का नंबर है X Y Z, Y zero है, इन जो बचे हुए डिजिट है एक्स और जेड, इसका सम दे दिया है चार, ठीक। अच्छा नंबर इंटरचेंज कर रहे हो, जेड जीरो एक्स बना रहे हो, तो वो क्या बन जा रहा है, वन नाइनटी एट ज्यादा हो रहा है ओरिजिनल नंबर से, तो Z zero X is equals to X zero Z plus one nine eight. अब मैं जानता हूँ ये हंड्रेड प्लेस में है जेड, तो हंड्रेड जेड, एक्स यूनिट प्लेस में है एक्स, एक्स हंड्रेड प्लेस में है hundred X, Z unit place में है Z plus one ninety eight. Z को उधर ले जाओ, एक्स को इधर ले आओ, ninety nine Z ninety nine X one ninety eight, ninety nine से डिवाइड कर दो, Z is equals to X plus two, one ninety eight is two into ninety nine होता है, बस हो गया। Z is equals to X plus two आया, और यहाँ से z कितना आ रहा था, यहाँ से z आया था फोर माइनस एक्स, एक्स उधर गया तो हो गया x plus two is equals to four minus x, x की वैल्यू वन, एक्स की वैल्यू वन तो z की वैल्यू थ्री, आ गया आंसर टू। ठीक है, ये क्लियर हो गया। एंड करूं इसको मैं, इस टाइप के सवाल अब बन जाएंगे आपसे, पेपर में आएगा तो। चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, यूनिट डिजिट का क्वेश्चन आ रहा है। यूनिट डिजिट, इसको पहले मत पढ़ो, ठीक है, ये बाद में पढ़ेंगे। यूनिट डिजिट का मतलब क्या होता है? यूनिट डिजिट का मतलब होता है सबसे आखिरी वाला डिजिट। अब सबसे आखिरी डिजिट कैसे निकालेंगे बताओ। आ, 432 बताइए तो इसका यूनिट डिजिट का क्या होगा, जल्दी से बताइए इसका यूनिट डिजिट क्या होगा 432 का। जल्दी से मैं वेट कर रहा हूं आपके आंसर का। 432 का यूनिट डिजिट क्या होगा ये आपको बताना है। 2, एग्जैक्टली 432 का यूनिट डिजिट होगा 2। गुड, सीख गए तुम लोग, यही बताना था मेरे को यूनिट डिजिट में। 23 का यूनिट डिजिट क्या होगा बताओ तो, 23 का यूनिट डिजिट क्या होगा, 23 का यूनिट डिजिट जल्दी। 23, 23, अरे भाई 2 और 3, 23 यूनिट डिजिट, अभी तक आंसर नहीं आया है, क्या हो गया? 3, गुड, 3 is the unit digit. तो ये दो ची-, ये चीज़ें तो मैं जानता हूँ कि भाई यूनिट डिजिट का मतलब क्या होता है, मेरा आखिरी डिजिट, सबसे लास्ट का डिजिट, ठीक। अच्छा एक बात बताओ, 23 को अगर 10 से डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर क्या आएगा बताओ तो? 23 divide, remainder theorem last class में पढ़े हैं हम लोग। 23 बाय 10 करने से रिमाइंडर क्या आता है? 23 बाय 10 करने से रिमाइंडर क्या आएगा? 23 बाय 10 करने से रिमाइंडर क्या आता है? 23 बाय 10 का रिमाइंडर क्या आएगा भाई? 3। अच्छा, रिमाइंडर ऑफ 432 बाय 10 ये बताना तो, 432 को अगर 10 से डिवाइड कर रहा हूं तो रिमाइंडर क्या मिलेगा ये बताओ। 432 को अगर मैं 10 से डिवाइड कर रहा हूं तो रिमाइंडर क्या मिलेगा बताओ मेरे को। 432, 432, एग्जैक्टली 2। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब क्या हुआ? यूनिट डिजिट निकालने का एक तरीका क्या है कि रिमाइंडर फाइंड कर लो उस नंबर को 10 से डिवाइड करके। जो रिमाइंडर थ्योरम पढ़े थे उसी का एप्लीकेशन है ये एक तरह से। एक तरीका ये है कि 10 से डिवाइड करो और रिमाइंडर निकाल लो, आपका यूनिट डिजिट हमेशा मिल जाएगा आपको।
टेन से डिवाइड करके रिमाइंडर निकाल लो। अगर आपसे लास्ट के टू डिजिट पूछ रहा है, जनरली यूपीएससी पूछता नहीं है इसलिए मैं पढ़ाता नहीं हूँ, बट अगर लास्ट के टू डिजिट पूछ रहा है तो हंड्रेड से डिवाइड करके रिमाइंडर निकाल दो, हंड्रेड से डिवाइड करके रिमाइंडर निकाल दो अगर लास्ट के टू डिजिट पूछ रहा है तो। अगर लास्ट के थ्री डिजिट पूछ रहा है तो थाउजेंड से डिवाइड करके रिमाइंडर निकाल दो। तो आपको तरीका पता चल गया, यूनिट डिजिट मतलब टेन से डिवाइड करो और रिमाइंडर निकाल लो। लिख लेना इसको। यूनिट डिजिट का एक फॉर्मूला ये भी होता है, बट इसका यूज करेंगे नहीं हम लोग और सिंप्लीफाइड वे में सॉल्व करेंगे। बट टेन से डिवाइड करके रिमाइंडर निकालना ये काम होता है। अब देखो यूनिट डिजिट में आपको दो टाइप के सवाल मिलेंगे। एक तो आपको ऐसा मिलेगा, ये एक्सप्रेशन दे देगा सिंपल सा मल्टीप्लिकेशन वाला, जैसे ये दिया हुआ है, जैसे कि ये दिया हुआ है, ठीक है। तो एक तो आपको इस टाइप के सवाल मिलेंगे सिंपल मल्टीप्लिकेशन वाले, ठीक। दूसरा आपको क्वेश्चन मिलेगा इस टाइप का पावर वाले, कि फाइव का पावर, सॉरी फिफ्टी फाइव का पावर सेवेंटी फाइव, इसको मल्टीप्लाई किए नाइन्टी थ्री का पावर वन सेवेंटी फाइव से, उसको मल्टीप्लाई किए हंड्रेड सेवन का पावर टू थर्टी फाइव से, टू सेवेंटी फाइव से। तो इसका आपको यूनिट डिजिट निकालना, ठीक है। ये भी वैसी टाइप का क्वेश्चन है, पावर वाले बड़े क्वेश्चन। तो दो तरीके से सवाल आएंगे आपके, एक सिंपल वाले एक्सप्रेशन वाले, एक पावर वाले। एक्सप्रेशन वाले को सॉल्व करने का अलग तरीका है और पावर वाले को सॉल्व करने का अलग तरीका है। तो पहले सिंपल वाला क्वेश्चन देखते हैं कैसे बनेगा। देखो क्या करना है, लिख लो इसको, seven eight four into six one eight into nine one seven into four six three, ऐसे करके लिख लो उसको, ठीक। अब क्या करो, सिर्फ और सिर्फ यूनिट डिजिट पे ध्यान दो, बाकी सब एक्सप्रेशन छोड़ दो, बाकी सब एक्सप्रेशन को छोड़ दीजिए, सिर्फ यूनिट डिजिट पे ध्यान दो। फोर एट सेवन और थ्री, ठीक है, four eight seven and three, सिर्फ इसी पे फोकस करिए। हम्म, तो देखो क्या करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, एट फोर ज़ा कितना मिलेगा, एट फोर ज़ा, एट फोर ज़ा थर्टी टू, एट फोर ज़ा थर्टी टू। मुझे क्या चाहिए, यूनिट डिजिट, मतलब सिर्फ यूनिट डिजिट टू ले लो, थ्री को नेग्लेक्ट कर दो, टू को मल्टीप्लाई कर दो इससे, सेवन टू ज़ा कितना आ गया, फोर्टीन। फोर्टीन में से मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए सिर्फ और सिर्फ फोर यूनिट डिजिट। फिर फोर को थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेल्व। मेरे को क्या चाहिए, यूनिट डिजिट, मतलब two. Answer is option number A, two.
मुझे नहीं पता कितना समझ में आया तुम लोगों को, कुछ आया समझ में नहीं आया क्या किया मैंने? हम्म, सिर्फ यूनिट डिजिट को लिया, एट फोर इंटू एट किया, थर्टी टू आया, थ्री को गोली मारो, टू को ले लो, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, वन को गोली मारो, फोर को ले लो, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, वन को हटा दो, टू, फाइनल यूनिट डिजिट आ गया टू। इससे आसान तरीका और कुछ नहीं होता। क्लियर हुआ ये मेथड कि जब भी एक्सप्रेशन दिया हो बड़ा सा तो आखिरी आखिरी डिजिट को मल्टीप्लाई करते जाना है और उसमें से भी, उस मल्टीप्लिकेशन में से भी सिर्फ यूनिट डिजिट को ही लेना है। तो देख लिख लीजिए, अगला सवाल बनाते हैं। सारे क्वेश्चन ऐसे ही बनेंगे, बस एक पावर वाले का अलग तरीका होता है, वो मैं आपको बता दूंगा क्या होता है, वो कैसे बनेगा। उसके लिए आपको यहाँ ये वाला स्लाइड देखना पड़ेगा, इसलिए स्लाइड को मैं एक्सप्लेन नहीं किया। बिना ने कहा कि मार दिए गोली, भाई सवाल गोली मारना है, तुम बाहर निकल के इंसानों को मत मारने लगना, सर ने बताया है। चलो ये वाला बना के बताओ मेरे को फिर। नेक्स्ट ये वाला बताइए, 81, 82, 83 जो भी है। मैं तब तक क्वेश्चन लिखता हूँ, तब तक तुम लोग सॉल्व करो। 81, 82, 83, 84, 85, अरे यार 86, 87, कितना बड़ा है, 88, 89 तक है। हो गया आंसर आ गया इसका। 3 की पावर डिवाइड बाय 10 वाला क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा? 31 का पावर 2, 3 की पावर 2019 बन जाएगा। बहुत सिंपल है, सिंग विथ मी वाला क्वेश्चन भी, बट अभी इस पे ध्यान देते हैं। वाला क्वेश्चन मैं आपका एंड में बता दूंगा, मेरे को एंड में याद दिलाना। देखो क्या करना है, यूनिट डिजिट पे फोकस करते हैं सबसे पहले। हो गया, सिर्फ और सिर्फ यूनिट डिजिट पे फोकस कर रहे हैं हम लोग। अब देखो क्या होगा, 1 इंटू टू करूंगा तो आंसर क्या आएगा, यूनिट डिजिट 2 आ जाएगा। 1 इंटू टू टू आ गया। फिर 2 को 3 से मल्टीप्लाई किए तो क्या आ गया, 6। 6 को 4 से मल्टीप्लाई किए तो क्या आया, 24। 2 को गोली मारना था, 4 को कंसिडर करेंगे, डायरेक्ट कर रहा हूं। 1 into two two, two into three six, six into four twenty four में 2 को हटा दिए, 4 आ गया। 4 5 जा किए तो अरे यार ये क्या हो गया, हम्म ये क्या है, फोर फाइव, फोर को फाइव से मल्टीप्लाई किए तो ट्वेंटी आ गया, जीरो को कंसीडर करना है, टू को हटा दो और एक बार जीरो आ गया तो जीरो इंटू सिक्स किए तो क्या आ गया जीरो, जीरो इंटू सेवन किए तो क्या आ गया जीरो, एट किए तो क्या आया, नाइन किए तो क्या आया, फाइनल आंसर जीरो। एक बार एक्सप्रेशन में जीरो आ गया तो आंसर हमेशा ही जीरो रहने वाला है, कि जीरो से मल्टीप्लाई करने पे भी क्या आता है जीरो। ठीक है, ये क्वेश्चन भी सिंपल सा क्वेश्चन था, आई होप क्लियर हो गया होगा आप सबको। Answer is zero, unit digit. Next question पे आऊं, जिनसे नहीं बना वो लोग एक बार देख लीजिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बीस लोगों से जो बन रहा है वही क्लास की स्पीड डिक्टेट करेंगे, नहीं। मेरा क्लास लेने का एम ये है कि आप क्लास चालू होने से पहले ये अलग अलग लेवल पे हो, डजेंट मैटर, क्लास एंड होने के बाद हर स्टूडेंट एक लेवल पे होना चाहिए। ये है मेरा एम सेशन कंडक्ट कराने का, कि हम सब बराबरी पे आ जाएं। चलो एक ये वाला बना दो, फिर मैं आपको पावर वाला पढ़ाऊंगा जल्दी से। एक ये वाला बनाइए प्लीज, सॉल्व इट, जल्दी करो। प्रखर पांडे ने कहा है राम राम सर, राम राम आपको भी। पर भाई टाइम पे आया करिए, अगली बार से तुम लोग लेट भी आओगे तो मेरे को विश नहीं करोगे, और विश करने से सर समझ जाते हैं कि अभी अभी आए हैं। टाइम पे आया करो यार, सीखना है तो कुछ। हम्म, इस क्वेश्चन को लिखता हूँ मैं यहाँ पर, क्या है, four hundred thirty two into five hundred thirty two plus five hundred thirty two into nine seven four, ऐसे कुछ है ना, हाँ, plus five hundred thirty seven into five thirty one plus nine forty seven into nine nine seven. ये हो गया पूरा का पूरा एक्सप्रेशन, ठीक। आ, हाँ, क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ यूनिट डिजिट पे फोकस करना है। सबसे बढ़िया ऐसे गोला कर लिया करो। तुम लोग पास तो मल्टी कलर पेन है नहीं, मेरे पास है, तो मैंने रेड से लिखा और ब्लू से उसको सर्कल कर दिया। अब देखो ध्यान क्या देना है कि यहाँ पर पूरा मल्टीप्लिकेशन नहीं है भाई, यहाँ पर प्लस भी है, तीन जगह प्लस है ना, एक दो तीन, हाँ। तो two into two unit digit को मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या आ जाएगा, फोर प्लस, यहाँ पे यूनिट डिजिट मल्टीप्लाई होगा तो फोर इंटू टू एट, प्लस फिर यहाँ पर क्या होगा, सेवन इंटू वन कितना आ जाएगा, सेवन प्लस और सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन में से फोर को हटा दो, नाइन को कंसिडर करना है, तो ये आ जाएगा मेरा टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, सेवन वन ज़ा सेवन, और सेवन इंटू सेवन किया तो क्या मिला मुझे, नाइन यूनिट डिजिट। अब इन सबको ऐड कर देते हैं, एट प्लस फोर हो गया ट्वेल्व, प्लस नाइन में सेवन जोड़ो तो कितना आता है, सिक्सटीन, तो फाइनल आंसर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी एट, मतलब यूनिट डिजिट क्या हुआ, आठ, option number D, option number D. ये क्वेश्चन भी यूपीएससी के लेवल पे टफ क्वेश्चन है, क्योंकि यूपीएससी अभी तक के सिर्फ ऐसे वाले मल्टीप्लिकेशन ही पूछा है, एडिशन नहीं पूछा है यूपीएससी। लिख लो उसको, फिर कुछ नया सीखते हैं, फिर कुछ नया सीखेंगे। हो गया, आगे बढ़े। बहुत बोल रहे थे इजी क्वेश्चन बनाओ, तो ये वाला सवाल बना के बताओ। बहुत कह रहे थे कि सर टफ क्वेश्चन लाइए, बहुत इजी है, सरकारी नौकरी वाले ने कहा ये तो बहुत इजी है। चलिए ये वाला सवाल बनाइए, ये भी इजी है। 55 का पावर 75 मल्टीप्लाइड बाय 93 का पावर 175 मल्टीप्लाइड बाय 107 का पावर 275। इसको सॉल्व करना है थोड़ा। हम्म, क्या आएगा इसमें, देखो कैसे बनेगा ये वाला क्वेश्चन। ये वाला टेबल फिल करने में मेरी हेल्प करो तो। नहीं, इस इधर नहीं, इधर नहीं, तो ब्लैंक स्लाइड नहीं है क्या? हाँ, ये वाला, ये वाला टेबल फिल करने में हेल्प कीजिए।
फिल करिए तो टू का पावर जीरो कितना आता है? टू का पावर जीरो कितना आएगा? हाँ, टू का पावर जीरो इज वन, ठीक। टू का पावर वन कितना आएगा? टू। टू स्क्वायर कितना आता है? फोर। टू क्यूब कितना आएगा? टू क्यूब एट, समझ रहे हो? टू का पावर थ्री आ जाएगा, टू क्यूब एट। टू का पावर फोर कितना आता है? टू का पावर फोर सिक्सटीन, ठीक। टू का पावर फाइव, टू का पावर फाइव कितना आएगा? थर्टी टू। टू का पावर सिक्स कितना आएगा? सिक्सटी फोर। टू का पावर सेवन वन ट्वेंटी एट। टू का पावर एट टू फिफ्टी सिक्स। ये हो गया। इसको आगे भी लिख सकते हैं, बट मेरा काम इतने से हो जाएगा, मेरा काम इतने से हो जाएगा। इस चीज़ को हटा दीजिए, दिस इज, ये हमारे यूज़ के लिए नहीं है, ये मैंने ऐसे ही मेंशन कर दिया था। यहाँ से ध्यान दो, टू का पावर वन आया टू, टू स्क्वायर आया फोर, टू का टू क्यूब आया एट, और टू का पावर फोर में यूनिट डिजिट कितना आएगा? सिक्स। सिर्फ यूनिट डिजिट को देखना है आपको, सिर्फ और सिर्फ यूनिट डिजिट को देखना है, बाकी सारे हटा दे रहा हूं मैं, सिर्फ यूनिट डिजिट को देखना है। देखिए two four eight six, two four eight six, क्या रिपीटिशन हो रहा है? Two four eight six, two four eight six, चाहे आप किसी के लिए भी लिख लीजिए। थ्री का पावर वन से स्टार्ट करो लिखना, थ्री स्क्वायर, थ्री क्यूब, थ्री का पावर फोर, थ्री का पावर फाइव, थ्री का पावर सिक्स। आपको ये पता चलेगा कि भाई पावर फोर के बाद, पावर फोर के बाद जो पावर्स आते हैं उसमें यूनिट डिजिट जो है वो रिपीट होता है। ध्यान से देखो, कंसेप्ट सिखा रहा हूं आपको मैं। Two four eight six, two four eight six, हर चार पावर चार के बाद जो यूनिट डिजिट होता है वो हमेशा रिपीट होता है, और इसी को कहा जाता है law of cyclicity, law of cyclicity, कि हर पावर के बाद, हर फोर के पावर के बाद यूनिट डिजिट, नंबर रिपीट नहीं होता, यूनिट डिजिट रिपीट होती है, ठीक, यूनिट डिजिट रिपीट होती है। ये समझ में आया?
अभिजीत बार बार डाउट पूछ रहा है कि 198 को एक्सपेंड क्यों नहीं किया। कर लो यार, 198 ही आएगा एक्सपेंड करने के बाद भी, ठीक है। उस क्वेश्चन पे बाद में आऊंगा आपके डाउट पे। 198 को एक्सपेंड भी करोगे तो 198 ही आएगा, 1 इंटू हंड्रेड, नाइन इंटू टेन, एट इंटू वन, वही आना है। पर वो छोड़िए, समझना क्या है यहाँ पर कि हर पावर 4 के बाद आपको रिपीटिशन मिलता है यूनिट डिजिट में, and this is nothing but law of cyclicity. तो यहाँ पर अब मैं वापस आ रहा हूँ पहले वाले स्लाइड पे, पहले वाले स्लाइड पे इसको याद कर लो कि अगर मेरा लास्ट डिजिट इसमें से कोई एक है 0 1 5 6, कि क्या क्या 0 1 5 6, अगर इसमें से कोई भी एक है मेरा लास्ट डिजिट तो कोई भी पावर हो मेरे को वही डिजिट फिर से मिलेगी। 0 का कुछ भी पावर कर लो 0 ही आएगा, 1 का कुछ भी पावर कर लो 1 ही आएगा, 5 का कुछ भी पावर कर लो 5 ही आएगा, और 6 का कुछ भी पावर कर लो 6 ही आएगा। तो ये आपको याद कर लेना है कि 0 1 5 6 का कोई भी पावर रख लो आपको सेम डिजिट ही मिलेगा। इस चीज को समझिए, ये नया चीज है आपके लिए। 0 1 5 6 में पावर सेम रहेगा, और अगर लास्ट डिजिट 2 3 4 7 8 9 है, मतलब 0 1 5 6 के अलावा, 0 1 5 6 के अलावा कोई भी डिजिट आ रहा है 2 3 4 7 8 9, तो आपको साइक्लिसिटी रूल अप्लाई करना है। बस ये मैं बता रहा था, ठीक है। 2 3 4 7 8 9 अगर आ रहा है 0 1 5 6 के अलावा, तो आपको साइक्लिसिटी रूल अप्लाई करना पड़ेगा, जो क्या कहता है, हर पावर 4 के बाद यूनिट डिजिट रिपीट होता है। ठीक, ये चीज याद हो गया। साइक्लिसिटी रूल तो मैं बता दिया हूं आपको कि पावर 4 के बाद यूनिट डिजिट रिपीट होना, और एक और क्या है, 0 1 5 6 पे सेम, बाकी सब में साइक्लिसिटी अप्लाई कर दो। तो अब देखते हैं क्वेश्चन बनाते हैं। अब बनाता हूं मैं क्वेश्चन वो पावर वाला, ठीक। अब क्वेश्चन बनाया जाएगा, कहाँ गया, ये था क्वेश्चन, 55 का पावर 75, 93 का पावर 175, 107 का पावर 275, ठीक है। दिस इज द क्वेश्चन, ठीक है, ये है आपका क्वेश्चन। मुझे चाहिए unit digit, we have to find, इस सारे क्वेश्चन में आपको फाइंड यूनिट डिजिट, ठीक है, यूनिट डिजिट फाइंड करना है। तो सबसे पहला काम मैं क्या करता हूं, क्योंकि मुझे यूनिट डिजिट निकालना है तो यार ये वाले डिजिट को तो हटा ही दो, सिर्फ यूनिट को ही रखते हैं। मतलब ये वाला इक्वेशन क्या बन जाएगा, 5 का पावर 75 इंटू 3 का पावर 175 इंटू 7 का पावर 275, ऐसे लिख दिया मैंने इसको, क्योंकि यूनिट डिजिट निकालना है तो टेंथ प्लेस का कोई काम नहीं है।
ठीक, फाइव, थ्री और सेवन। वैभवी ने कहा है कि फोर एंड नाइन में दो साइकिल के बाद होंगे, तो ठीक है, क्या प्रॉब्लम है, दो के बाद हो रहे हैं तो चार के बाद भी तो हो ही रहे हैं ना। मैंने आपको एक जनरलाइज रूल बता दिया कि पावर ऑफ फोर के बाद रिपीट होगा सब कुछ, तो होने दीजिए, टू में हो रहा है होने दीजिए, फोर पे भी आएगा वो। हम्म, तो फाइव का पावर सेवेंटी फाइव, थ्री का पावर सेवन का पावर, ये मेरे को पता है। फाइव का पावर कुछ भी हो, यूनिट डिजिट क्या आता है, फाइव। याद है zero one five six, zero one five six आपको चार डिजिट बताया था, तो फाइव का पावर कुछ भी हो आपको आंसर हमेशा फाइव मिलेगा। अब आती है कहानी थ्री और सेवन, यहां पे लगाना पड़ेगा साइक्लिसिटी रूल, यहां पे आपको लगाना पड़ेगा साइक्लिसिटी रूल। तो देखो साइक्लिसिटी रूल कैसे लगाते हैं, वन सेवेंटी फाइव को फोर से डिवाइड कर लो, पावर है ना यहाँ पर वन सेवेंटी फाइव, फोर से डिवाइड करता हूँ तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फिफ्टीन बचा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, क्या बचा, थ्री बचा सिर्फ। मतलब इसको, इसको मैं कैसे लिख रहा हूँ देखो, थ्री का पावर कितना आ रहा है फोर्टी थ्री, थ्री का पावर फोर्टी थ्री का power whole four multiplied by three cube. मेरे को देख के बताओ क्या ये लिख सकता हूं मैं, थ्री के पावर वन सेवेंटी फाइव को मैंने ऐसे लिख दिया क्योंकि फोर्टी थ्री इंटू फोर कितना होगा, forty three into four, four three ज़ा ट्वेल्व और वन सेवेंटी टू होगा फोर्टी थ्री इंटू फोर। तो वन सेवेंटी फाइव में से वन सेवेंटी टू यहाँ आ गया और थ्री का पावर क्यूब जो है एक थ्री बच रहा था वो यहाँ आ गया। देख के बताइए समझ में आया कि नहीं, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। ये नया चीज़ है इसलिए मैं एकदम स्लो चल रहा हूँ। फोर्टी थ्री का पावर फोर और थ्री क्यूब, यस और नो जल्दी से बताओ। अगर ये समझ में आ गया तो देखो पावर फोर वाले टर्म को नेग्लेक्ट कर दो, क्यों, क्योंकि इसके बाद यूनिट डिजिट रिपीट होता है हमेशा। क्या बचा, थ्री क्यूब, थ्री क्यूब कितना आता है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, मतलब इस वाले पूरे एक्सप्रेशन का यूनिट डिजिट क्या आएगा, सेवन। क्लियर हुआ ये चीज? ये जो पूरा एक्सप्रेशन है थ्री का पावर वन सेवेंटी फाइव, इसका यूनिट डिजिट क्या आएगा, सेवन। क्यों? क्योंकि थ्री का पावर वन सेवेंटी टू तक के तो मैं उसको नेग्लेक्ट कर दूंगा, क्यों? क्योंकि वो फोर का ही मल्टीपल है, यूनिट डिजिट रिपीट पे रिपीट हो रहा है। बचा क्या एक्स्ट्रा में, थ्री क्यूब, थ्री क्यूब मतलब ट्वेंटी सेवन, इसका यूनिट डिजिट आ गया सेवन।
सेम कहानी इस पे लगाऊंगा, सेवन का पावर टू सेवेंटी फाइव पे, सेवन का पावर टू सेवेंटी फाइव पे अगर, अरे क्या हो गया, हम्म एक सेकेंड, हट गया क्या जो लिखा था, अरे यार ये क्या हो गया, फाइव का पावर सेवेंटी फाइव, थ्री का पावर वन सेवेंटी फाइव और सेवन का पावर टू सेवेंटी फाइव, ये लिखा था मैं। इसका यूनिट डिजिट आया था फाइव, इसका यूनिट डिजिट आया था सेवन। यहां तक हम लोग सॉल्व कर लिए थे, यहां तक हम लोग सॉल्व कर लिए थे। अब देखो टू सेवेंटी फाइव को मैं फोर से डिवाइड करता हूं, फोर से इसलिए डिवाइड कर रहा हूं, जो डाउट पूछा है सरल हिंदी ने, क्योंकि पावर ऑफ फोर के बाद रिपीटिशन हो रहा है, तो मैं ये देख रहा हूं कि पावर ऑफ फोर कहां तक जा रहा है। इसमें फोर से डिवाइड करो कितना आएगा, देखो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक, क्या बचा थर्टी फाइव, फोर एट ज़ा थर्टी टू, मतलब क्या बचा यहाँ पर थ्री, सिर्फ थ्री बचा। इस कहने का मतलब क्या हुआ, टू सेवेंटी फाइव जो पावर है उसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, उसको मैं लिख सकता हूँ sixty eight into four plus three. वही चीज यहां पे कर रहा हूं, देखो क्या बनेगा ये, सेवन का पावर सिक्सटी एट का whole power four multiplied by seven का पावर थ्री। ये वाला टर्म को नेग्लेक्ट कर दो, क्यों, क्योंकि पावर ऑफ फोर के बाद सब रिपीट होना है। तो बचा क्या, सेवन क्यूब, सेवन क्यूब कितना आता है थ्री फोर्टी थ्री, यूनिट डिजिट कितना आ गया इस पूरे का थ्री, तो ये आ गया आंसर। अब इन सबको मल्टीप्लाई कर दो, फाइव इंटू सेवन इंटू थ्री कितना हो गया, फाइव सेवन से थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में से थ्री को गोली मारो, पाँच बचा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, वन को हटा दो, पाँच बचा, ऑप्शन नंबर सी। देखिए इसको क्या किया हूं मैं, आराम से देखिए, मैं फिर से रिपीट कर दूंगा। नफीस ने कुछ कमेंट किया है, क्या सर नंबर की पावर फोर टाइम्स के बाद रिपीट होगा? बिल्कुल नहीं, फाइव और सिक्स के बाद नहीं होगा, इसलिए मैं फोर लिखवाया था। फोर के बाद हमेशा रिपीट होता है, यही तो रूल है साइक्लिसिटी का रूल, फोर के बाद हमेशा रिपीट होगा। तो फोर के जितने भी मल्टीपल्स वाले पावर हैं उनको हटा दो और जो बच रहा है वो आपका रिमाइंडर दे देगा। तो इस केस में इसका रिमाइंडर आएगा सेवन, इसका रिमाइंडर आएगा थ्री, तो five into seven into three, अब तो आप सिंपल है कर लोगे। क्लियर हुआ ये चीज? ये चीज क्लियर हुआ तुम लोगों को? क्योंकि नया चीज है, मेरे को पता है शुरू में अजीब सा लगता है जब कुछ नया पढ़ते हैं तो। पावर ऑफ फोर आपको नेग्लेक्ट करना है, बस ये दिमाग में भर लो। रोजी ने पूछा है कि लॉजिक क्या है। लॉजिक ये है कि साइक्लिसिटी रूल यही बोलता है। मैंने आपको एक उसका एग्जाम्पल दे दिया था। आप कोई भी नंबर ले लो, three four five six seven eight nine one से लेकर, वो हमेशा ही रिपीट होगा पावर फोर के बाद, इसीलिए मैं उसको नेग्लेक्ट कर देता हूँ।
एक और सवाल बनाते हैं, एक और सवाल बनाते हैं, ये वाला बनाइए एक बार, ये वाला सवाल बनाइए और क्लियर होगा कंसेप्ट जो सीखे हैं। एक बार आप बनाओ, दो मिनट बाद मैं सॉल्व करूंगा। करो उसको सॉल्व। क्या कह रहा है वाला क्वेश्चन, लिख दूं यहाँ पर। देखिए ये सब टेंस और हंड्रेड प्लेस को तो छोड़ दो क्योंकि यूनिट डिजिट चाहिए। थ्री का पावर फोर्टी फाइव इंटू टू का पावर सेवेंटी सेवन इंटू सेवन का पावर ट्रिपल नाइन, ये है क्वेश्चन मेरा, ये है मेरा क्वेश्चन। इसमें तो सब में साइक्लिसिटी लगाना पड़ेगा। तो देखते हैं थ्री का पावर फोर्टी फाइव को देखो सबसे पहले, जिनको नहीं समझ में आया है वो यहाँ पर ध्यान दे। थ्री का पावर फोर्टी फाइव को कैसे लिख सकते हैं? थ्री के पावर फोर्टी फाइव को लिख सकते हैं फोर इंटू इलेवन होता है ना, तो थ्री का power eleven into power four into three का पावर वन, क्योंकि फोर्टी फाइव क्या है, फोर्टी फाइव है फोर इंटू इलेवन प्लस वन। तो ये जो पावर फोर है ये तो रिपीट हो रहा है, इसके बाद क्या बचा, थ्री का पावर वन। यूनिट डिजिट क्या आई पहले वाले की, थ्री। फर्स्ट वाले की यूनिट डिजिट आई थ्री। थ्री का पावर फोर्टी फाइव का आंसर आया यूनिट डिजिट थ्री। अब सेवेंटी सेवन देखते हैं, सेवेंटी सेवन का क्या होगा, इसको काटते हैं फोर से, तो ये कितने से जाएगा भाई, फोर वन ज़ा फोर, थर्टी सेवन आ गया, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, मतलब वन आ गया। तो ये वाला भी कैसा दिखेगा, ये वाला भी दिखेगा टू का पावर नाइनटीन, नॉट फोर्टीन, नाइनटीन का पावर फोर और एक बचा है मतलब टू का पावर वन, तो ये भी नेग्लेक्ट हो गया। क्या आया इसका यूनिट डिजिट टू, सेकंड वाले का unit digit is two. Power four को आप नेग्लेक्ट कर दीजिए बिल्कुल आंख बंद करके। अब एक ये बचा ट्रिपल नाइन, ट्रिपल नाइन का भी देख लेते हैं यार क्या होगा। फोर से डिवाइड करते हैं, फोर वन ज़ा फोर, सॉरी फोर टू से जाएगा, फोर टू ज़ा एट, नाइनटीन आ गया, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, थ्री बच गया, थर्टी नाइन आ गया, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, तीन बचा। मतलब ये क्या बनेगा आपका, ये बनेगा सेवन का पावर टू फोर्टी नाइन का whole power four multiplied by seven cube. इसको नेग्लेक्ट कर देना है। सेवन क्यूब क्या होता है, थ्री फोर्टी थ्री, मतलब कौन सा वाला डिजिट चाहिए मेरे को, थ्री, तो यूनिट डिजिट आ गया थ्री। क्या बन जाएगा, three into two into three, three two ज़ा टू, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन मतलब आठ है इसका लास्ट डिजिट, आठ है इसका लास्ट डिजिट। आराम से देखिए, अगर डाउट है तो पूछिए क्योंकि ये थोड़ा नया टाइप का है तो डाउट आएंगे शुरू में।
आंसर एट आ जा रहा है। बहुत अच्छी बात है, काफ़ी स्टूडेंट्स के आंसर आ रहे हैं एट इसमें। थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, लास्ट डिजिट क्या हुई? एट। देख लो उसको, फिर आगे बढ़ेंगे। जब सिंपल एक्सप्रेशन है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता, मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हो। जब पावर दिया हुआ है तो पावर ऑफ फोर ढूंढो, हटा दो, बच जो रहा है वही यूनिट डिजिट देगा। आगे बढ़े, क्लियर है? बताइए, आप बताएंगे तो मैं आगे बढ़ूंगा, ऐसा ना हो कि तुम लोगों के ऊपर से जा रहा हो सब कुछ। चलो बॉडमास थोड़ा सा देख लेते हैं, टॉपिक एंड होने जा रहा है, number system ऑलमोस्ट फिनिश होने जा रहा है। बॉडमास, बॉडमास क्या किसी ने लिखा है कि सर आप अच्छा पढ़ा रहे हो? भाई मैं अच्छा नहीं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, मैं अच्छा नहीं पढ़ा रहा हूँ, तुम्हें समझ में आ रहा है इसलिए तुम्हें अच्छा लग रहा है पढ़ने में। टीचर हमेशा एक ही जैसा पढ़ाता है, टीचर कभी अच्छा या खराब नहीं पढ़ाता, पर आपको जब जो सेशन समझ में आता है वो आपको अच्छा लगता है, ठीक है, तो ये बात याद रखना। अच्छा, बॉडमास का रूल जो है बहुत सिंपल सा रूल है, आपको पता होगा। क्या बोलते हैं इसको? ब्रैकेट ऑफ डिवाइड, जिनको नहीं पता है उनके लिए, मल्टीप्लाई, एडिशन और सब्ट्रैक्शन। ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। बॉडमास का मतलब क्या होता है? ब्रैकेट। सबसे पहले ब्रैकेट वाले ऑपरेशन को करेंगे, फिर डिवाइड करेंगे, फिर मल्टीप्लाई, फिर सब्ट्रैक्शन, फिर एडिशन। फॉर एग्जाम्पल मान लो क्वेश्चन दे दे आपको कि four divide by two into two plus seven, बताइए तो इसका आंसर कितना आएगा जल्दी से। ये आपको पता है, बस मैं दो मिनट पढ़ाऊंगा बॉडमास का रूल। जल्दी से इसको बताइए कितना आ रहा है। Four divide by two into two plus seven, इसका आंसर कितना आएगा जल्दी से। Four divide by two into two plus seven, इसका आपको आंसर बताना है।
भाई ब्रैकेट ऑफ बॉडमास रूल क्या बोलता है कि पहले फोर डिवाइड बाय टू करूंगा, मतलब कितना आ जाएगा two into two plus seven, और फिर क्या करूंगा मल्टीप्लीकेशन, तो two into two four plus seven, तो फाइनल आंसर आ जाएगा इलेवन। यही है बॉडमास का मतलब, इलेवन आएगा आंसर। सबसे पहले डिवाइड करेंगे, डिवाइड करने के बाद जो रिजल्ट आता है उसमें मल्टीप्लीकेशन करेंगे, देन एडिशन करेंगे। This is the BODMAS rule. जिनको नहीं आता वो फटाक से लिख लो उसको, जिनको नहीं आता वो लिख लीजिए जल्दी से। एक और क्वेश्चन ऐसे ही वाला बना लेते हैं, फिर एंड करेंगे। हम्म, क्या बोल रहा है ये, four into two divide by, क्या करें, two into two plus seven. बताओ तो इसका आंसर क्या आएगा, ये वाले क्वेश्चन का आंसर बता दो, फिर नेक्स्ट टॉपिक पे आएंगे। इसका आंसर क्या आएगा जल्दी, इसका आंसर बताइए क्या आएगा। Four into two divide by two into two plus seven. Ritesh ने कहा कि आंसर सिक्स होगा। हम्म, आंसर क्या होगा भाई इसका? इसका आंसर पंद्रह होना चाहिए मेरे हिसाब से तो, मेरे हिसाब से तो पंद्रह होना चाहिए भाई इसका आंसर। हाँ, आप लोग के हिसाब से भी पंद्रह ही है। देखो क्या कहता है बॉडमास रूल, सबसे पहले क्या करना है डिवाइड, पर डिवाइड के पहले क्या है ब्रैकेट, तभी तो ना बॉडमास यहां से चालू हो रहा है ना ये वर्ड। तो सबसे पहले ब्रैकेट वाला ऑपरेशन करेंगे, ब्रैकेट के अंदर में कुछ भी लिखा हो सबसे पहले ब्रैकेट होगा। तो ब्रैकेट में क्या है मल्टीप्लीकेशन, तो फोर इंटू टू क्या आ जाएगा यहाँ पे eight divide by two into two plus seven. अब क्या करोगे, डिवीजन को पहले करोगे, तो एट डिवाइड बाय टू कितना आ गया four into two plus seven. अब मल्टीप्लीकेशन करोगे eight plus seven, answer is पंद्रह, आंसर इज फिफ्टीन। ये दो क्वेश्चन आपको बॉडमास समझाने के लिए, इसमें और ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा मैं, बहुत सिंपल सा चीज टॉपिक है ये। Eight plus seven is equals to sixteen, fifteen sorry, हाँ, eight plus seven equals to fifteen.
हो गया, ठीक। चलो अब थोड़ा सा रिलैक्स करके पढ़ेंगे कि अब जो है फिर से जो टाइप्स ऑफ नंबर पढ़ा रहा था ना आपको, मैं हमेशा पहले क्लास में आपको कुछ टाइप्स ऑफ नंबर बताया था, फिर सेकंड क्लास में भी आपको कुछ टाइप्स ऑफ नंबर बताया था। अब जो है हम लोग थर्ड कैटेगरी ऑफ नंबर्स पढ़ेंगे, ठीक है। थर्ड टाइप ऑफ नंबर, ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या है, ये कहलाता है rational number. Rational number, rational number का मतलब क्या होता है? वो नंबर जिनको p बाय क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, या x बाय y के फॉर्म में, या a बाय b के फॉर्म में, कोई भी फॉर्म में लिख दो। बट क्योंकि बचपन से NCERT ने p बाय क्यू का फॉर्म लिखा है तो वही हमें याद रहता है डेफिनेशन। तो कोई भी नंबर जिसको p बाय क्यू का क्या मतलब हुआ, न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर, फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख सकते हैं, न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर के फॉर्म में आप लिख दो, ठीक है, जिसमें p और q क्या हो, होल नंबर। <clears throat> होल नंबर का मतलब क्या हुआ, जीरो से चालू हो रहे हैं, and q is not equal to zero are known as rational number. यही कहानी है। क्या है rational number? Numerator by denominator के फॉर्म में लिख लो, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों होल नंबर होना चाहिए, बट जो नीचे वाला है डिनोमिनेटर वो जीरो ना हो, तो वो कहलाता है रैशनल नंबर। जैसे कि two by three, five by six, three by five, four by five, five by eight, six by nine, ऐसे करके आप कितने भी नंबर्स ले सकते हो, ठीक है। सिर्फ शर्त क्या है कि ऊपर और नीचे दोनों नंबर होल नंबर हो, पर नीचे वाला जीरो ना हो, ऊपर वाला जीरो हो सकता है। मेरे को बताओ तो क्या ये होल नंबर है, सॉरी रैशनल नंबर है फाइव? जल्दी बताइए मेरे को, तभी आगे बढ़ूंगा मैं। Is five a rational number? क्या फाइव रैशनल नंबर है? यस और नो, जल्दी बताइए, जल्दी, क्विक क्विक क्विक। कोई रिप्लाई नहीं आया अभी तक के, तुम लोगों को थोड़ा लेट जाता है वीडियो। हाँ, क्या होना चाहिए? फाइव रैशनल नंबर है, यस आ गया है। क्यों? क्योंकि फाइव को मैं क्या लिख सकता हूँ भाई, फाइव बाय वन लिख सकता हूँ। अब फाइव न्यूमरेटर भी होल नंबर, डिनोमिनेटर भी होल नंबर, और डिनोमिनेटर जीरो नहीं है, तो this is a rational number. Good. अच्छा एक और सवाल का जवाब बताओ मेरे को, हम्म, क्या जीरो रैशनल नंबर होगा? Is zero a rational number? क्या ये रैशनल नंबर है?
हम्म, क्या ये रैशनल नंबर है? Five by one, sorry not five by one, sorry zero. क्या जीरो रैशनल नंबर है? कैसे है भाई जीरो रैशनल नंबर? निवेदिता ने कहा है कि बिल्कुल सर है, बिल्कुल जीरो रैशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि जीरो को मैं जीरो बाय वन लिख सकता हूँ। भाई जीरो रैशनल नंबर है, क्यों? जीरो को जीरो बाय वन लिख सकता हूँ। यहाँ पे कंडीशन क्या है कि डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, न्यूमरेटर जीरो हो सकता है, डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, न्यूमरेटर जीरो हो सकता है। अगर मैं फाइव बाय जीरो लिखता तो ये नहीं होता रैशनल नंबर, ये तो है रैशनल नंबर। नीचे में जीरो नहीं आना चाहिए, ऊपर में जीरो आ सकता है। यही होती है रैशनल नंबर की डेफिनेशन, ठीक। फाइव बाय जीरो नहीं होगा रैशनल नंबर, ठीक, zero by zero rational number होगा पर फाइव बाय जीरो नहीं होगा, ठीक। तो ये हो गया रैशनल नंबर, क्लियर हो गया। हटा रहा हूं मैं ये सब। अगर रैशनल पढ़े हो तो इररैशनल नंबर भी पढ़ना पड़ेगा। वो नंबर्स जिनको मैं p बाय क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकता वो कहलाते हैं इररैशनल नंबर। वो नंबर जो रैशनल नहीं होते हैं, जिनको p बाय क्यू के फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता, वो कहलाते हैं इररैशनल नंबर, ठीक। जैसे कि root two, root three, root seven, pi, ये सब नहीं होते रैशनल नंबर। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि आगे पढ़ोगे इसमें कि रूट टू या रूट थ्री आप निकालोगे ना तो वो रेकरिंग हो जाता है। मतलब रेकरिंग मतलब वन पॉइंट फोर वन फोर कुछ कुछ चलता रहेगा एंड तक, रुकेगा ही नहीं कहीं पे। उसको बोलते हैं रेकरिंग। डेसिमल डिजिट कहीं पे रुकती नहीं है, बढ़ते जाती है। इसीलिए root two, root three, root seven, pi ये सब होते हैं इररैशनल नंबर, ठीक। अच्छा, दुनिया में रैशनल नंबर और इररैशनल नंबर को अगर मिला दें तो क्या बनते हैं? Real number. याद है रियल नंबर बताया था किसी क्लास में कि रियल नंबर क्या होता है, जिसको नंबर लाइन में प्लॉट कर सकते हैं, ये होते थे रियल नंबर। फिर इसी के बाद आपको इमेजिनरी नंबर बताया था, फिर कॉम्प्लेक्स नंबर बताया था अगर याद हो तो, ठीक। तो रियल, रैशनल और इररैशनल मिला के बनते हैं रियल नंबर। और व्हाट आर रियल नंबर्स? जिनको नंबर लाइन में प्लॉट किया जा सके, ऐसे वाला नंबर लाइन जो होता है। तो ये दो टाइप के नंबर आप सीख गए, रैशनल और इररैशनल नंबर। इररैशनल के एग्जांपल्स क्या क्या हैं? Root two, root three, root seven और एक पाई भी होता है ट्वेंटी टू बाई सेवन।
ठीक, तो ये हो गया आपका टाइप। अच्छा, टाइप्स ऑफ रैशनल नंबर भी समझ लो। टाइप्स ऑफ रैशनल नंबर ये क्या होता है भाई? एक होता है proper rational number. Proper rational number क्या होता है? जिसका न्यूमरेटर हमेशा डिनोमिनेटर से छोटा हो, मतलब डिनोमिनेटर हमेशा न्यूमरेटर से बड़ा हो। जैसे वन बाय सिक्स, देखो डिनोमिनेटर बड़ा है न्यूमरेटर से, six by seven, eight by twenty eight, इन्हें कहा जाता है proper rational number. Proper rational number क्या हुए? न्यूमरेटर हमेशा डिनोमिनेटर से छोटा रहेगा या डिनोमिनेटर नीचे वाला हमेशा ऊपर वाले से बड़ा होगा। This is proper rational number. Improper rational number क्या होता है? जिसमें न्यूमरेटर जो है या तो बराबर हो या बड़ा हो डिनोमिनेटर से। एग्जाम्पल आपके सामने है। इम्प्रॉपर रैशनल नंबर क्या हुआ? जिसमें न्यूमरेटर या तो बराबर हो या बड़ा हो डिनोमिनेटर से। ठीक है, या तो बराबर हो या तो बड़ा हो डिनोमिनेटर से, तो ये कहलाता है इम्प्रॉपर रैशनल नंबर। ये था आपका प्रॉपर रैशनल नंबर। दो टाइप के आपके नंबर्स हो जाते हैं रैशनल नंबर में। देख लीजिएगा इसको एक बार रीड कर लेना, सिंपल है। हाँ, एक ये भी होता है, किसने तो कमेंट भी किया था, मिक्स्ड रैशनल नंबर। ठीक है, मिक्स्ड रैशनल नंबर ये क्या होता है? ये होता है whole number, whole number plus proper rational number का कॉम्बिनेशन। ये बहुत सारे ऑप्शंस में देता है इस तरीके से, होल नंबर और एक प्रॉपर रैशनल नंबर। जैसे कि ये एग्जांपल फोर फाइव बाय एट, इसको कैसे रीड करोगे? फोर फाइव बाय एट को कैसे रीड करोगे? देखो इसको मैं ऐसे लिख देता हूं, ए बी बाय सी। इसमें क्या होता है, डिनोमिनेटर तो हमेशा सी ही रहेगा, अगर इसको आप कन्वर्ट करो तो ये ऐसा बनता है A into C plus B. जैसे कि ये क्या बनेगा, ये बनेगा फोर इंटू फाइव प्लस, सॉरी क्या लिख दिया मैंने, ये बनेगा आपका फोर इंटू एट प्लस फाइव। कितना आता है, फोर एट ज़ा थर्टी टू, फाइव ज़ा थर्टी सेवन बाय एट। तो ये याद रखना, मिक्स्ड रैशनल नंबर। ए एक होल नंबर है, बी बाय सी, इसको कंबाइन करके देगा। तो क्या करोगे, इस वाले नंबर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करके न्यूमरेटर से ऐड कर देना, आपका न्यूमरेटर आ जाएगा और डिनोमिनेटर तो हमेशा सेम रहेगा। तो ये होते हैं मिक्स्ड रैशनल नंबर कहलाते हैं ये, they are known as mixed rational number. Four into eight plus five.
ठीक है, four into eight plus five, ये भी हो गया। अच्छा, एक ये भी हमारा टर्म होता है डेसिमल एक्सपेंशन, कि कोई नंबर अगर डेसिमल के फॉर्म में दिया है तो उससे मैं रैशनल नंबर के फॉर्म में कैसे एक्सप्रेस कर सकता हूँ। ठीक है, उसको मैं रैशनल नंबर के फॉर्म में कैसे एक्सप्रेस कर सकता हूँ। तो डेसिमल एक्सपेंशन में अलग अलग कैटेगरीज होते हैं। एक होता है फाइनाइट डेसिमल और टर्मिनेटिंग डेसिमल, समझ रहे हो, फाइनाइट और टर्मिनेटिंग डेसिमल। फाइनाइट का मतलब क्या होता है, काउंटेबल, इनफाइनाइट नहीं है जो, जिसको मैं काउंट कर सकता हूँ, फाइनाइट, लिमिटेड। टर्मिनेटिंग डेसिमल बोलते हैं, जैसे कि ये point six, point seven, point eight, point nine, one point two, इस तरीके के नंबर्स। इसमें डेसिमल एक या दो डिजिट तक के ही जाता हो, वन पॉइंट टू फाइव इस तरीके से। ठीक है, तो इन्हें कहा जाता है फाइनाइट डेसिमल और terminating decimal. They are rational numbers. जो फाइनाइट और टर्मिनेटिंग डेसिमल होते हैं उन्हें कहा जाता है रैशनल नंबर्स। ठीक है, इस तरह से पॉइंट सिक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, सिक्स बाय टेन, ये कितना आ गया, three by five. Point six क्या हो गया, three by five, it is a rational number. Point seven क्या हो गया, seven by ten, this is a rational number. One point two five क्या हो गया, वन ट्वेंटी फाइव बाय हंड्रेड, मतलब five by four, this is a rational number. तो जो ये फाइनाइट डेसिमल होते हैं या टर्मिनेटिंग डेसिमल, ये सारे के सारे जो हैं आपका इस कैटेगरी के आते हैं, रैशनल नंबर की कैटेगरी में आते हैं। ठीक, अच्छा, एक होता है रेकरिंग डेसिमल, एक था फाइनाइट डेसिमल और एक था आपका रेकरिंग डेसिमल। रेकरिंग का मतलब क्या होता है, रेकरिंग का मतलब होता है कि वो रुकेगा नहीं, वो बढ़ते जाएगा, वो फाइनाइट नहीं है। देखो यहाँ पर कहाँ तक जा रहा है, point three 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 three, one by three को अगर आप लिखोगे डेसिमल तो पॉइंट थ्री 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 बढ़ते रहेगा एंड तक के, point six two five two five two five two five करके ये बढ़ ही रहा है। तो इन्हें कहा जाता है रेकरिंग डेसिमल। समझ रहे हो, what do you meant by recurring decimal, मतलब वो डेसिमल बढ़ता जा रहा है, रुक नहीं रहा। तो रेकरिंग डेसिमल में ही दो कैटेगरी होते हैं। पहला होता है रिपीटिंग रेकरिंग डेसिमल, कि नंबर जो है आगे तो बढ़ रहा है, ठीक है, डेसिमल के बाद, बट वो रिपीट हो रहा है, जैसे three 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 repeat हो रहा है, point six two five two five two five two five two five repeat हो रहा है। ये क्या कहलाते हैं, रिपीटिंग रेकरिंग डेसिमल। ये रिपीटिंग रेकरिंग डेसिमल को मैं रैशनल नंबर में कन्वर्ट कर सकता हूं। मैं आपको करके दिखाऊंगा कैसे करते हैं, यही लास्ट टॉपिक है number system का।
एक तो होता है मेरा डेसिमल नंबर्स में कितने टाइप के नंबर, एक होते हैं फाइनाइट वाले, वो तो रैशनल होते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, point six, point seven, point eight. फिर एक होते हैं रेकरिंग वाले जो बढ़ते जा रहे हैं। उस रेकरिंग में भी एक कैटेगरी होती है रिपीटिंग रेकरिंग की, कि जो नंबर रेकर हो रहा है, बढ़ रहा है, वो रिपीटेड फॉर्म में है। यहाँ पे two five two five two five repeat हो रहा है, यहाँ पे थ्री रिपीट हो रहा है, तो इन्हें कहा जाता है रैशनल नंबर। ठीक है, इनको आप रैशनल नंबर के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं, कैसे वो मैं सिखा दूंगा। एक और कैटेगरी होती है नॉन रिपीटिंग रेकरिंग, जैसे ये रूट टू ही है, ठीक है, ये रूट थ्री है, कि ये जो है रेकर तो कर रहा है पर रिपीट नहीं कर रहा। वन फोर फाइव सिक्स पॉइंट के बाद आगे क्या वैल्यू आएगी मेरे को नहीं पता, वो रिपीटेड फॉर्म में नहीं रहता। तो अगर आपसे कोई पूछे, ये लोग इर्रेशनल नंबर होते हैं जो जो पॉइंट के बाद बढ़ते रहें और उनकी वैल्यू कभी रिपीट नहीं होती, उन्हें कहा जाता है इर्रेशनल नंबर। एग्जैक्टली। अगर आपसे पूछे ना कि भाई रूट टू और रूट थ्री क्यों इर्रेशनल है, तो आप बोलोगे कि जब उनका डेसिमल एक्सपेंशन करते हैं तो जो वैल्यू है पॉइंट के बाद वो रिपीट नहीं होती, वो बढ़ते रहती है एकदम, मतलब कोई भी वैल्यू आ जाएगी, नॉन रिपीटिंग नेचर की। Root two, root three, they are called irrational. इसको आप रैशनल नंबर के फॉर्म में एक्सप्रेस नहीं कर सकते। क्लियर हुआ ये चीज? रैशनल नंबर पढ़ाया आपको, इर्रेशनल पढ़ाया। फिर डेसिमल में क्या पढ़े हम लोग, एक होता है फाइनाइट डेसिमल पॉइंट सिक्स पॉइंट सेवन, और एक होता है रेकरिंग वाला डेसिमल, कि वो रुक नहीं रहा, वो रेकर कर रहा है, बढ़ रहा है आगे। अब जो रेकरिंग वाला है उसमें भी दो टाइप होते हैं, एक होता है रिपीटिंग वाला, रिपीटिंग रेकरिंग, रिपीट भी हो और बढ़ते जाए, उसको मैं रैशनल नंबर के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकता हूं। पर एक होता है नॉन रिपीटिंग और रेकरिंग, तो जो नॉन रिपीटिंग और रेकरिंग वाला टाइप होता है यही होता है इर्रेशनल नंबर, यही होता है इर्रेशनल नंबर। तो ये था मेरा आज का एजेंडा कि आपको रैशनल और इर्रेशनल नंबर बता देना। एक छोटा सा टॉपिक बच रहा है, एक छोटा सा टॉपिक बच रहा है कि जो आपके ये वाले हैं ना कैटेगरी, रेकरिंग और रिपीटिंग वाले, इसको रैशनल नंबर में कैसे एक्सप्रेस करोगे, बस ये आपको सिखा देना है। बहुत सिंपल सा है, बस ये आपको सिखा देना है कि इसको आप रैशनल नंबर में कैसे एक्सप्रेस करते हैं। ठीक, तो जल्दी से सीख लेते हैं। पॉइंट थ्री बार, इसका मतलब क्या होगा आप लोगों को पता है? जल्दी से बताइए लिख के अगर पता है तो, कि पॉइंट सिक्स बार का मतलब, सॉरी क्या लिखा है मैंने, पॉइंट थ्री बार का मतलब क्या होता है, जल्दी से बताइए, वेट कर रहा हूं मैं आपके आंसर का। पॉइंट थ्री बार का मतलब बताइए।
हाँ जल्दी से, what do you meant by point three bar? जो ऊपर में बार लिखते हैं उसका मतलब क्या होता है? बार का मतलब होता है कि वही वाला टर्म जो है वो रिपीट हो रहा है, पॉइंट थ्री थ्री थ्री। बार का मतलब यही होता है कि थ्री विल रिपीट। जैसे इस वाले में इलेवन पॉइंट, देखो इसमें रिपीट क्या हो रहा है, two three five two three five two three five, तो eleven point two three five bar, इसको आप ऐसे लिख दोगे, ठीक है, eleven point two three five bar. जो भी बार के अंदर में जो भी वैल्यू आ रही है वो रिपीट होते रहेगी। मान लो आपको क्वेश्चन देता मैं इलेवन जीरो पॉइंट सिक्स थ्री, अरे थ्री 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 थ्री, ये इस तरीके से बढ़ता है, तो इसको मैं कैसे लिखता, इसको मैं लिखता जीरो पॉइंट सिक्स, सिर्फ थ्री के ऊपर बार लगाता। क्यों? क्योंकि सिर्फ थ्री बढ़ रहा है आगे तक के, सिर्फ थ्री बढ़ रहा है आगे तक के, बाकी नहीं बढ़ रहा। तो ये होता है बार का मतलब, ठीक है। अब देखो शॉर्ट ट्रिक, ये ये समझ में आ गया तो आपको सीधा ट्रिक बता रहा हूं मैं, नथिंग एल्स। इसको कैसे लिख सकता हूं, पॉइंट थ्री बार। इसको अगर आपको डेसिमल में कन्वर्ट करना है, सॉरी रैशनल नंबर में, पॉइंट थ्री बार को, तो आपको क्या करना है, ये देखो कि बार के अंदर कौन सा नंबर है, थ्री। तरीका समझो, बहुत इंटरेस्टिंग है, वन लाइन में आंसर आता है। बार के अंदर कौन सा नंबर है, थ्री, ठीक। अब डिनोमिनेटर में क्या आएगा, बार के अंदर कितने नंबर हैं, एक ही नंबर है ना, तो एक बार नाइन। बार के अंदर जितने नंबर्स हैं उतने बार डिनोमिनेटर में नाइन आ जाएगा। और न्यूमरेटर में क्या आता है, बार के अंदर कितने नंबर हैं, बार के अंदर कौन सा नंबर है। यहां पर क्या आएगा कि बार के अंदर कौन सा नंबर है, लिख लेना इसको अपने लैंग्वेज में, ठीक है। और यहां पे क्या आएगा, कितने नंबर हैं उतना नाइन, कितने नंबर हैं उतना बार नाइन। जैसे कि पॉइंट थ्री बार को डेसिमल इसमें फ्रैक्शन में कैसे लिखोगे, थ्री बाय नाइन। इसमें क्या करोगे, देखो इसको ऐसा मान लो, अभी अभी इलेवन का नहीं बता रहा हूँ, मान लो कोई नंबर है आपके पास point two three five two three five इस तरीके से, तो इसको कैसे लिखोगे, पॉइंट टू थ्री फाइव बार, ठीक है। अभी इलेवन को भूल जाओ, पॉइंट ही रहने दो सिंपल। तो ये क्या हो जाएगा, इसको आप कैसे एक्सपेंड करोगे, बार के अंदर कौन सा नंबर है, टू थर्टी फाइव, और बार के अंदर कितने नंबर हैं, एक दो तीन, मतलब तीन बार नाइन। ये हो गया इसका फ्रैक्शन।
आई होप समझ में आया होगा। ये हो गया इसका फ्रैक्शन कि आपको बस जो बार के अंदर है नंबर उसको न्यूमरेटर में लिख दो और कितने नंबर्स हैं उसको डिनोमिनेटर में कर दो, तो ट्रिपल नाइन लिख लीजिए इसको, ठीक है, इसको लिख लीजिए। अब सेम सेम चीज यहां ध्यान दो, अगर ये 11.235235235 होता तो मैं इसको कैसे लिख देता एक्सपैंड करके, मैं लिखता 11 प्लस 0.235 0.235 बार करके, तो ये तो 11 रहता है एज इट इज, और 0.235 बार क्या हो जाता है 235 बाय ट्रिपल नाइन। तो इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं कि जो डेसिमल के इस तरफ में है नंबर उसको तो अलग कर दो, ठीक, और जो डेसिमल के बाद रिपीटिशन हो रहा है उसको कैसे लिखोगे, two three five by triple nine. यहां पर अगर 1.3333 कोई पूछता तो कैसे लिखते, 1 प्लस थ्री बाय नाइन आ जाता है answer, 1 plus three by nine, ये इस तरीके से होता। आई होप ये क्लियर होगा, ठीक है ये चीज, यस और नो, जल्दी बताइए, यस और नो। मैं अपने आप को नहीं पढ़ा रहा, आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, तो आपको रेस्पॉन्ड करके बताना पड़ेगा यस सर समझ में आ रहा है, ठीक। वन प्लस थ्री बाय नाइन हो जाएगा। तो चलो इसको सॉल्व कर सकते हो, ये तो टू फाइव, ये वाले, ये वाले का फटाफट लिख दो तो इन सब का, इन सब का लिख दो तो फ्रैक्शन, इन सब का फ्रैक्शन लिख दीजिए फटाफट वन लाइन में, कोई मेहनत नहीं है इसमें, कोई मेहनत नहीं है इसमें, डायरेक्ट लिख दीजिए वन लाइन में, क्या आएगा, हम्म, क्या लिखोगे, देखो पॉइंट थ्री बार को क्या लिख दोगे, बहुत सिंपल है, थ्री बाय नाइन। यहां पर क्या होगा, यहाँ पे देखो क्या रिपीट हो रहा है, two five two five two five repeat हो रहा है, मतलब पॉइंट टू फाइव बार है ये, मतलब twenty five by ninety nine. ये क्या चीज है, ये है पॉइंट वन सिक्स बार, मतलब सिक्सटीन बाय नाइन्टी नाइन। और ये क्या है, point one two three bar, मतलब one twenty three by triple nine. जितने नंबर्स रिपीट हो रहे हैं उतने बार नाइन, और जो नंबर रिपीट हो रहे हैं वो न्यूमरेटर में लिख दोगे।
बहुत आसान क्वेश्चन है ये, क्लियर हो गया है मेरे हिसाब से अब कंसेप्ट। इस टाइप के सवालों में अब गलती करके मत आना, ठीक। एक और है आगे में शीट इसका, हम्म, ये वाला, ये कहाँ गया, तो खाली है। ये वाला बनाओ तो, ये वाला बनाओ तो, ये वाले चार क्वेश्चन बना सकते हो, ये चार क्वेश्चन बना लो, एंड कर देंगे क्लास को। ये चार क्वेश्चन जल्दी से, मैं वेट कर रहा हूँ आपके आंसर का। ये चार क्वेश्चन बनाइए, हो गया ना, हाँ ये चार क्वेश्चन बनाइए। ये क्या है बेसिकली, ये है पॉइंट वन फाइव बार, इसको क्या लिख सकते हैं, पॉइंट वन थ्री बार। इसमें क्या क्या रिपीट हो रहा है, point five seven eight seven eight seven eight है ना, तो पॉइंट फाइव सेवन एट बार, और ये क्या हो जाएगा point one two three four bar, three four bar, तो वन टू थ्री फोर बार। ये देखिए, इसको इस तरीके से लिख सकते हैं हम लोग, इसको इस तरीके से लिख सकते हैं आ, बार के फॉर्म में। पॉइंट वन बार कहाँ है, फाइव के ऊपर, क्योंकि सिर्फ पाँच रिपीट हो रहा है। यहाँ पे थ्री के ऊपर थ्री रिपीट हो रहा है, यहाँ पे सेवन एट के ऊपर, यहाँ पे थ्री फोर के ऊपर। ये क्वेश्चन आप नहीं लिख सकते थे, क्यों? क्योंकि ये वाला तरीका मैंने नहीं बताया है। ये एग्जैक्टली उसके जैसा नहीं है, क्योंकि अगर आप चेक करोगे प्रीवियस क्वेश्चन में तो यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पे देखो बार सबके ऊपर रह रहा था, है ना। ये क्या था, ये था point one two three bar. Decimal के बाद सबके ऊपर बार रह रहा था, जितने भी नंबर्स हैं, जितने भी डिजिट्स हैं। यहाँ पे वैसा नहीं है, यहाँ पे वैसा नहीं है। तो क्या करोगे, देखो सुनो क्या करना है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों लिखने का तरीका बता रहा हूं, ठीक। न्यूमरेटर में क्या करोगे, डेसिमल के बाद पूरा नंबर लिख लो, फिफ्टीन माइनस वन जो नॉन रिपीटेटिव है, पंद्रह माइनस वन, वन रिपीट नहीं हो रहा है ना, ये हो गया न्यूमरेटर। डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, हाँ जितने टर्म्स रिपीट हो रहे हैं उतना नाइन, एक ही रिपीट हो रहा था, और जितने टर्म्स नहीं रिपीट हो रहे हैं उसका जीरो। तो इसका आंसर आएगा फोर्टीन बाय नाइनटी।
इसका आंसर आएगा फोर्टीन बाय नाइन्टी। क्या करना है, डेसिमल के बाद पूरे नंबर लिख लो, माइनस जो पार्ट रिपीट नहीं हो रहा है, डिवाइड बाय पांच रिपीट हो रहा था तो उसका नाइन, और वन नहीं रिपीट हो रहा था तो उसका जीरो। सेम लॉजिक यहां पर मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं आपको। क्या करूंगा, थर्टीन माइनस जो पार्ट नहीं रिपीट हो रहा, ठीक, और रिपीट हो रहा है थ्री एक ही बार, मतलब थ्री सिर्फ रिपीट हो रहा है एक डिजिट, तो एक बार नाइन, और वन नहीं रिपीट हो रहा मतलब नाइन्टी। इसका आंसर क्या आएगा, twelve by ninety, twelve by ninety. इसका क्या लिखूंगा, पॉइंट फाइव सेवन एट का, देखिए ध्यान से, फाइव सेवेंटी एट माइनस जो पार्ट रिपीट नहीं हो रहा मतलब पांच, माइनस कर दो। अब देखो सेवन और एट दो डिजिट रिपीट हो रहे हैं, दो डिजिट रिपीट हो रहे हैं मतलब डबल नाइन, और क्या रिपीट एक बार नहीं हो रहा है, रिपीट नहीं हो रहा है फाइव सिर्फ, मतलब नाइन नाइनटी। ये आ जाएगा इसका answer five seventy three by nine nine zero, five seventy three by nine nine zero. ये हो गया इसका। इसमें क्या करोगे, सेम लॉजिक है इसमें भी, क्या करोगे, one two three four minus repeat क्या नहीं हो रहा है ट्वेल्व, डिवाइड बाय थ्री और फोर दो डिजिट रिपीट हो रहे हैं डबल नाइन, बारह दो डिजिट रिपीट नहीं हो रहे हैं मतलब जीरो दो बार, ये आ जाएगा इसका answer one two three four minus one two divided by double nine double zero, ये आएगा इसका आंसर। क्लियर हुआ ये चीज किस तरीके से सॉल्व करना है इसको, डबल नाइन डबल जीरो। ठीक है, प्रखर, शिवी, बाकी लोग जो भी आंसर दे रहे हैं। बस ये आखिरी शीट है, ये कुछ के आंसर्स बता दो मेरे को। ये क्या रहेगा, वन पॉइंट थ्री बार, सेवन पॉइंट फाइव एट बार, टू पॉइंट थ्री फोर बार और फोर पॉइंट जीरो सिक्स बार। ये भी आप लोग लिख लोगे, बहुत सिंपल है, एक बार इसको लिख लीजिए, एक बार इसका आंसर बता दो, एंड करते हैं सेशन को, थक गया हूं मैं अभी बोल बोल के। इस वाले को भी लिख दो, क्या आंसर आएगा इसका, हम्म, देखो उसको क्या लिखोगे, one plus point three bar, three bar को क्या लिखना है, one plus three by nine, ठीक है। यहां पे क्या लिखोगे, seven plus point five eight bar, ठीक है। इसमें से एट रिपीट हो रहा है, फाइव रिपीट नहीं हो रहा, मतलब fifty eight minus five divide by ninety, ये हो गया सेकंड वाले का आंसर, ठीक है। Fifty seven plus fifty three by ninety, ये हो गया इसका आंसर। इसका क्या हो जाएगा, टू प्लस ये क्या है, thirty four minus three by ninety, ठीक है, थर्टी वन बाय नाइन्टी, एग्जैक्टली सही आंसर दे रहे हो आप लोग। और फोर प्लस ये क्या बन जाएगा बताओ, ये हो जाएगा six minus zero by ninety. तो ये था आपका पूरा का पूरा number system. इसके आगे कुछ नहीं है, एक बार देख लो उसको, फिर मैं एक दो चीज़ बताऊंगा, फिर एंड करेंगे सेशन, ठीक है। तो ये आप इसको इस तरीके से लिख लीजिएगा, ध्यान दो यहाँ पर। चलिए सारा अटेंशन बोर्ड पे, लास्ट का दो मिनट। इसके साथ आपका number system पूरी तरह से फिनिश हो रहा है, ठीक है। Number system में अब आपको और कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, number system फिनिश हो गया है पूरी तरह से, ठीक। अब जो है नेक्स्ट सेशन होगा आपका मोस्ट प्रोबेबली वेंसडे को, आज मंडे है तो वेंसडे सेम टाइम ट्वेल्व से टू, उसमें मैं कोई और टॉपिक उठाऊंगा, शायद एवरेज उठा लूंगा या परसेंटेज या टाइम एंड वर्क। तो हम इस तरीके से CSAT के कंसेप्ट को सीखेंगे, ठीक। और इसी के साथ सेशन को एंड करता हूं। और एक और इंपॉर्टेंट अच्छा चीज़ था जो मैं याद दिला दूंगा आपको कि एक बार study I Q dot com पे जाके S I P plus program के फीचर्स को ज़रूर देखना। जैसा मैंने आपको CSAT पढ़ाया है यहाँ पर number system, या जैसे आगे टॉपिक पढ़ाऊंगा वैसे ही आपको बाकी टीचर्स भी बाकी सब्जेक्ट कवर कराएंगे, इस लेवल पे कवर करा देंगे कि मार्च तक के आपका पूरा सिलेबस हो जाएगा, आपको सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है उसमें, ठीक। तो उसके प्रोग्राम को देखिएगा, शायद उन्नीस तारीख से स्टार्ट हो रहा है, और मेरा कोड यूज़ करोगे तो कुछ डिस्काउंट भी है, मेरा कोड या किसी भी फैकल्टी का कोड यूज़ कर दीजिएगा, आपको उसमें डिस्काउंट रहता है, ठीक। तो सेशन को एंड करते हैं यहाँ पर, और नेक्स्ट सेशन आप इसमें देख लेना, लाइव सेक्शन में आपको दिखा देगा, मोस्ट प्रोबेबली वेंसडे को होगा, ठीक। चलिए फिर, thank you.